हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है ना सिर्फ cbse बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड्स के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज, और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके लिए आपको किसी भी तरह का कोई भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। और अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो इसी जानकारी के साथ चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो हम बात कर रहे थे अपने पार्ट एक की। पार्ट एक फसल उत्पादन एवं प्रबंध में हम पढ़ चुके थे, हमने पार्ट देख लिया था अपना और हम उसके एनसीईआरटी सॉल्यूशन भी कर चुके थे। आज जो हम करने वाले हैं वो करने वाले, वाले हैं कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। आज हम अपने पूरे चैप्टर को एक बार फिर से फटाफट से समझेंगे, ठीक है, एक रिवीजन करेंगे कि अगर हम कोई चीज़ें भूल गए हैं तो उनको फिर से एक बार क्या कर लें, रिवाइज कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, पहले तो हमारे पाठ का है परिचय कि हम इस पाठ में क्या-क्या चीज़ें पढ़ने वाले हैं। तो हम सबसे पहले देखेंगे कृषि प्र-, पद्धतियाँ, कृषि पद्धतियाँ क्या होती हैं। उसके बाद कुछ आधारिक फसल पद्धतियों के बारे में जानेंगे। फिर हम मिट्टी को कैसे तैयार करना है, मिट्टी तैयार करना हमारी सबसे पहली फसल पद्धति होती है, तो इसके बारे में बात करेंगे। फिर बुआई को समझेंगे, खाद एवं उर्वरक मिलाना, सिंचाई, खरपतवार से सुरक्षा, कटाई, भंडारण और फिर लास्ट में हम देखेंगे कि जंतुओं से कौन-कौन से भोजन प्राप्त होते हैं और वो भोजन हमें कैसे प्राप्त होते हैं। तो ये सारे टॉपिक हम अपने पाठ में कवर कर चुके हैं। आज हम बस फटाफट से इसका एक रिवीजन करने वाले हैं, ठीक है। आगे बढ़ जाएं तो देखो, यहाँ से बच्चों हमारा क्या स्टार्ट हो रहा है, हमारा जो चैप्टर है वो, हमारा जो पार्ट है वो यहाँ से शुरू हो रहा है। हमारे पार्ट में हम सबसे पहले बात करने वाले हैं कृषि पद्धतियों की। तो कृषि पद्धतियों में सबसे पहले हम बात करते हैं कि कृषि का प्रारंभ कैसे हुआ, सबसे पहले कृषि शुरू कैसे हुई। तो हम ये जान चुके थे कि खेती जो है वो कहाँ से स्टार्ट हुई, बहुत ही पुराने टाइम से स्टार्ट हुई थी, ठीक है। और वो स्टार्ट कैसे हुई थी, वो शुरू ऐसे हुई थी कि जो पहले के मनुष्य थे वो एक जगह से दूसरी जगह तक घूमते रहते थे। उनकी प्रवृत्ति कैसी थी, वो घुमंतु प्रवृ-, प्रवृत्ति के थे। फिर धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक जगह पर रुकना सीखा। जब वो रुकने लगे तो उन्हें अपने भोजन के लिए किसकी खाने भोजन की आवश्यकता होने लग गई। जब भू-, भूख लगेगी तो वो क्या खाएंगे, तो उन्होंने क्या किया, धीरे धीरे फिर उन्होंने फसल को कैसे उगाया जाता है ये जाना। तो इस तरह से कृषि की क्या हुई, शुरुआत हुई, ठीक है। तो कृषि का प्रारंभ कैसे हुआ ये हम जान चुके हैं। आगे देखते हैं कि आगे क्या हुआ।
फिर आगे कृषि पद्धति में ही हम जानते हैं कि कृषि की फसल क्या होती है। तो देखिए, जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर उगाए जाते हैं तो इसे फसल कहते हैं। तो फसल किसे कहते हैं? जब किसी भी एक ही प्रकार के पौधों को बड़े पैमाने पर किसी एक जगह पर उगाया जाता है तो वो क्या कहलाता है? वही क्या कहलाती है? फसल कहलाती है। अगर हम यहाँ पे उदाहरण के तौर पर बात करें तो किसकी फसल? गेहूं की फसल, धान की फसल, मक्के की फसल, हम कुछ भी बोल सकते हैं। आगे देखिए, फसलें कई प्रकार की होती हैं, अन्न, सब्जियां, फल। अब फसलें भी कई कई प्रकार की होती है, ऐसा नहीं है सिर्फ अनाज की ही फसलें हैं, नहीं, सब्जियों की भी फसल हो सकती है, फलों की भी फसल हो सकती है, ठीक है। किसी भी एक प्रकार के पौधे जो हैं वो क्या कहलाते हैं? वो फसल कहलाते हैं। फसलों का वर्गीकरण जिस मौसम में पौधे उगाए जाते हैं उसके आधार पर होता है। अगर हम बात करें कि हम फसलों का वर्गीकरण कैसे करते हैं, हम फसलों को कैसे उनमें भेद देखते हैं कि कौन सी अलग फसल है, कौन सी अलग, मतलब उनको वर्ग में कैसे बांटते हैं, तो ये हम बांटते हैं मौसम के आधार पर। किसके आधार पर? मौसम के आधार पर। जिस मौसम में जो फसलें अच्छी उगती हैं हमने उसका एक अलग वर्ग बना दिया, और अगर दूसरे मौसम में कोई फसल अच्छे से उगती है तो हमने उसका एक अलग वर्ग बना दिया, ठीक है। तो इसके आधार पर क्या किया, फसलों का वर्गीकरण किया गया। मुख्यतः फसलों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है। अगर हम बात करें कि फसलों को मुख्यतः कित, कितने भागों में बांटा जा सकता है, तो मुख्यतः दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला है हमारा खरीफ फसल, दूसरी है हमारी रबी फसल, ठीक है। अब हम यहाँ से जान, इतना हमने जान लिया कि ये सब फसल क्या होती है, फसल को कितने भागों में बांटा जाता है। अब हम खरीफ और रबी को और अच्छे से देखते हैं, ठीक। तो ठीक है, खरीफ फसल क्या होती है? तो वह फसल जिन्हें वर्षा ऋतु में बोया जाता है खरीफ फसल कहलाती है। अब भाई खरीफ फसल किसे कहते हैं? खरीफ फसल ऐसी फसलों को कहते हैं जिनको कब बोया जाता है? वर्षा ऋतु में बोया जाता है। भारत में वर्षा ऋतु सामान्यतः जून से सितंबर तक होती है। अब अगर हम बात करें कि भारत में वर्षा ऋतु कब से कब तक होती है, तो हम सब जानते हैं भारत में वर्षा ऋतु जून से सितंबर तक होती है, ठीक है। उदाहरण ले लें अब हम खरीफ फसल के, तो धान, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली, कपास, ये सब कैसी हो गई? ये सभी खरीफ की फसल होती है। अब बात कर लेते हैं हम रबी फसल की। वह फसल जिन्हें शीत ऋतु अक्टूबर से मार्च में बोया जाता है रबी फसल कहलाती है। उदाहरण गेहूं, चना, मटर, सरसों तथा अलसी इत्यादि। तो भाई देखो, हमने जान लिया कि वर्षा ऋतु में जो फसलें बोई जाती हैं वो कौन सी हो गई? वो हो गई खरीफ की फसल। अब अगर हम बात करें रबी फसल, तो रबी फसल किस ऋतु में बोई जाती है? ये बोई जाती है शीत ऋतु में। और भारत में शीत ऋतु कब से कब तक रहती है? अक्टूबर से मार्च तक रहती है। इसके हमने उदाहरण देख लिए कि गेहूं, चना, मटर, सरसों और अलसी, ये सारी कैसी फसलें हैं? ये सभी रबी की फसलें हैं। कुछ फसलें जैसे दाल, सब्जियां या फल ग्रीष्म ऋतु में उगाए जाते हैं। अब अगर हम बात करें, हमने वर्षा ऋतु देख लिया, हमने शीत ऋतु देख लिया, क्या ग्रीष्म ऋतु में कोई फसल नहीं उगती? ऐसा प्रश्न भी तो आ सकता है मन में। तो बेटा कुछ ऐसी फसल, दाल, सब्जियां या फिर कुछ ऐसे फल होते हैं जिनको कब बोया जाता है? उनको ग्रीष्म ऋतु में भी बोया जाता है, ठीक है। तो ये भी हो गया, ये समझ आ गया। आगे बढ़ जाएं, चलिए।
फसल उगाने के लिए किसान को कई कार्य एक निश्चित अवधि में करने होते हैं। ये सभी क्रियाकलाप कृषि पद्धतियां हैं। अब भाई जब फसल उगाई जाती है तो ऐसा तो नहीं कि गए और बीज लगाया और बस हमारी फसल उग गई, नहीं बेटा, जब हमें फसल उगाना होता है तो उससे पहले कई कार्य करने पड़ते हैं और किसान को जब ये सारे क्रियाकलाप करने पड़ते हैं तो ये सभी क्या कहलाते हैं, कृषि पद्धतियां। ठीक है, आगे देखिए कुछ मुख्य कृषि पद्धतियां। अब अगर हम कुछ मुख्य कृषि पद्धति की बात करें या फिर इनको हम ये भी कह सकते हैं कि ये है हमारी क्या, फसल पद्धतियां। ठीक है, कृषि पद्धतियां या फसल पद्धतियां दोनों बात एक ही हो जाएगी। यहाँ पर अगर फसल पद्धति भी लिखा आए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ओके। ठीक है, तो अब देख लेते हैं कौन-कौन सी होती हैं। तो ये जो मुख्य कृषि पद्धतियां होती हैं, सबसे पहले कार्य होता है मिट्टी को तैयार करना। सबसे पहले क्या किया जाता है, मिट्टी को तैयार किया जाता है। उसके बाद क्या होती है, उसके बाद फिर बुआई होती है। ठीक है, फिर खाद एवं उर्वरक देना। उसके बाद क्या करते हैं, बुआई कर दी, अब हम क्या करेंगे, खाद एवं उर्वरक देंगे। फिर, फिर सिंचाई करेंगे। फिर जब सिंचाई हो गई तो क्या करेंगे, खरपतवार से सुरक्षा देंगे अपनी फसल को। और जब ये सारी चीजें हो जाती है और हमारी फसल पक जाती है तो फिर क्या कर देते हैं, कटाई कर देते हैं। लेकिन कटाई के बाद भी एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य बच जाता है जो क्या है, भंडारण। तो इस तरह से शुरू मिट्टी की तैयारी से लेके भंडारण तक के जो पूरे कार्य होते हैं ये सभी क्या कहलाते हैं, ये हमारी कृषि पद्धतियां कहलाती हैं। और आपको ये सारी कृषि पद्धतियां बिल्कुल अच्छे से याद होनी चाहिए कि कभी भी कोई भी पूछ ले आप फटाफट से बता सके उन्हें। ठीक है, आगे बढ़ जाएं, सारी कृषि पद्धतियों को और अच्छे से देखें। चलिए अब अगर मैं बात करूं सबसे पहली फसल पद्धति की या कृषि पद्धति की, जिसका नाम है मिट्टी तैयार करना, मतलब कि प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, सॉइल को प्रिपेयर करना, मिट्टी को तैयार करना। तो क्या होगा, ये कृषि पद्धति का पहला चरण है। अगर हम बात करें तो ये सबसे फर्स्ट स्टेप है, सबसे पहला चरण यही होता है। सबसे पहले मिट्टी को तैयार किया जाता है। ठीक है, इसमें मिट्टी को पलटा तथा पोला बनाया जाता है। अब इसमें करते क्या है, इसमें ये करते हैं कि मिट्टी जो है उसको सबसे पहले इधर उधर पलट करके उसको पोला बनाया जाता है, उसको ढीला बना देते हैं। ठीक है, पोली मिट्टी में जड़ें गहराई तक जा सकती हैं, वह मिट्टी में रहने वाले केंचुओं और सूक्ष्म जीवों की वृद्धि करने में सहायता करती हैं। अब जो पोली मिट्टी होती है उसमें उसके फायदे क्या हैं, क्यों मिट्टी को पोला बनाया जाता है, तो उसमें जो पौधे होते हैं या फसलें होती हैं उनकी जड़ें बहुत गहराई तक जा सकती हैं। ठीक है, इसके साथ ही एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य करते हैं कि जो मिट्टी में रहने वाले सूक्ष्म जीव होते हैं जैसे और या फिर केंचुए होते हैं, ये उनकी भी वृद्धि करने में क्या होती है, सहायक होती है। ठीक है, इसके बाद आगे बात करते हैं, केंचुए व अन्य सूक्ष्म जीवों को किसानों का मित्र कहा जाता है क्योंकि यह मिट्टी को और पलटकर पोला करते हैं तथा ह्यूमस बनाते हैं।
अब भाई केंचुए हो गए या कुछ सूक्ष्म जीव हो गए, इनको क्या कहा जाता है? इनको किसान का मित्र कहा जाता है। क्यों? क्योंकि किसान की सहायता करते हैं। अभी किसान की सहायता कैसे करते हैं? ये किसान की सहायता ऐसे करते हैं कि जब ये अंदर चलते रहते हैं या मतलब मूव होते रहते हैं, इधर से उधर हिलते हैं, तो मिट्टी क्या होती है? मिट्टी भी हिलती है और मिट्टी क्या होती रहती है? ढीली अपने आप होती रहती है। साथ में एक और महत्वपूर्ण कार्य करते हैं, वो क्या करते हैं? ये ह्यूमस बनाते हैं। और ह्यूमस किसके लिए अच्छी होती है? मिट्टी के लिए अच्छी होती है, ठीक है। तो इसी वजह से इनको क्या बोलते हैं? इनको किसानों का मित्र भी कहा जाता है। आगे देखते हैं, आगे अब हम बात करते हैं कि मिट्टी को पोला करने की आवश्यकता क्यों है। भाई मिट्टी को पोला तो कर रहे हैं, पर इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है, ये सवाल भी तो हमारे मन में आता है। तो चलो इसका उत्तर जान लेते हैं। मिट्टी में खनिज, जल, वायु तथा कुछ सजीव होते हैं। इसमें कुछ मृत पौधे एवं जंतु भी अपघटित हो जाते हैं। तो मिट्टी जो होती है, हम सबको पता है कि मिट्टी में बहुत सारे खनिज होते हैं, साथ में इसमें जल भी होता है, वायु भी होती है और कुछ सजीव भी होते हैं, है ना। कुछ चीज़ें सूक्ष्म जीव की बात करें, केंचुए की बात करें, इसमें जीवन है ना, सजीव है ना ये, तो ये भी तो मिट्टी में ही रहते हैं। और इसके साथ साथ क्या होता है, कुछ मृत पौधे, जब पौधा मर जाता है, सूख जाता है, तो वो किसमें मिल जाता है? वो मिट्टी में मिल जाता है। इसी के साथ कुछ जंतु, कुछ जानवर जो होते हैं, छोटे मोटे जानवर जो होते हैं, जब वो मर जाते हैं तो उन, उनकी जो उनका जो शरीर होता है वो किसमें अपघटित हो जाता है? वो मिट्टी में ही अपघटित हो जाता है, है ना। मृत पौधों व जीवों के पोषक तत्व तो मिट्टी में मिल जाते हैं, जो पौधों द्वारा अवशोषित किए जाते हैं। अब ये जितने भी मृत पौधे और जंतु थे जो मर गए थे, जो अपघटित हो गए थे, तो उनके शरीर के जितने पोषक तत्व थे वो किसमें मिल गए? वो मिट्टी में मिल गए। और मिट्टी में जब फसलों को उगाया जाता है तो वही पोषक तत्वों को कौन अवशोषित करता है? पौधे अवशोषित करते हैं, ठीक है। मिट्टी को ऊपरी परत ही, मिट्टी की ऊपरी परत ही पौधे की वृद्धि में सहायक है। अब मिट्टी की जो ऊपर की परत होती है, अगर हम बात करें मिट्टी की, तो मिट्टी के कई भाग होते हैं। ये मान लेते हैं हम, ये क्या है? ऊपरी परत है। तो ऊपरी परत जो है इसी में सूक्ष्म जीव होते हैं, इसी में सबसे ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं और हम जो अपना पौधा लगाते हैं वो भी हम इसी पे लगाते हैं। तो मिट्टी की ऊपरी परत जो होती है वही पौधे की वृद्धि में सहायक होती है, ठीक है। इसे उलटने पलटने से पोषक पदार्थ ऊपर आ जाते हैं। अब मान लो कभी-कभी क्या होता है, यहाँ पे कोई जंतु मरा था, उसके पोषक पदार्थ कहाँ चले गए? नीचे तक चले गए। लेकिन जब हमने क्या किया, पोला बनाया, ढीला बनाया, तो कुछ मिट्टी को नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे किया, तो ये नीचे जितने पोषक तत्व बच गए थे वो सब वापस कहाँ से आ गए? ऊपर आ गए। तो जब हम पोला बनाते हैं तो क्या होता है, ये पोषक पदार्थ कहाँ आ जाते हैं? ऊपर आ जाते हैं और पौधे इन पोषक पदार्थों का उपयोग कर सकते हैं। और फिर उसके बाद जब वो ऊपर आ जाते हैं तो उनका प्रयोग कौन कर सकते हैं? पौधे कर सकते हैं, ठीक है। मिट्टी को उलटने पलटने एवं पोला करने की प्रक्रिया जुताई कहलाती है। इसे हल की मदद से किया जाता है। अब ये जो प्रक्रिया होती है मिट्टी को उलटने पलटने की, ढीला करने की, पोला करने की, ये जो प्रक्रिया होती है, एक प्रक्रिया हुई ना, तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? क्या बार बार हम इस तरह से बोलेंगे कि खेत को पोला करना है, खेत की मिट्टी को पलटना है? नहीं भाई, हम एक शब्द का प्रयोग करेंगे और वो शब्द क्या होता है?
जुताई, क्योंकि इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? जुताई कहते हैं। तो हम सीधे कहेंगे कि खेत की जुताई होनी है, ठीक है। और इसको किसकी मदद से किया जाता है? इसको हल की मदद से किया जाता है। हल क्या होता है? एक तरह का कृषि औजार है, ठीक है। इतना समझ आया? आगे बढ़ जाएं, चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि कृषि औजार की। जब बात आ ही गई है हल की, तो चलिए बात ही कर लेते हैं फिर कृषि औजार की। अच्छी उपज के लिए मिट्टी को तैयार करना आवश्यक है, जिसमें उसे भुरभुरा किया जाता है। अब अभी हमने बताया कि जब अच्छी उपज चाहिए, आपको अपने पौधों को अच्छे पोषक तत्व देना है, तो क्या करना पड़ेगा? मिट्टी को भुरभुरा करना पड़ेगा, मिट्टी के पोला करना पड़ेगा, ढीला करना पड़ेगा, उसके पोषक तत्वों को ऊपर लाना पड़ेगा, ठीक है। यह कार्य अनेक औजारों से किया जाता है। अब ये काम करने के लिए अपन अपने हाथ से तो मिट्टी को ऐसे बिल्कुल नहीं ला सकते कि उसकी नीचे पर, नीचे वाली परत से ऊपर वाली परत पे लिया, ऐसा अपन अपने हाथों से नहीं कर सकते। तो इसके लिए किसकी आवश्यकता होती है? इसके लिए कुछ औजारों की आवश्यकता होती है। यहाँ पे सबसे पहला औजार कौन सा दिया हुआ है? यहाँ पे सबसे पहला औजार हमें हल दिया हुआ है। तो हल क्या होता है? पुराने समय से ही हल का उपयोग जुताई, खाद उर्वरक मिलाने, खरपतवार निकालने एवं मिट्टी खुरचने के लिए किया जाता है। अब हल जो है ये बहुत पुराने समय से उपयोग में लाया जा रहा है, आज भी कई जगहों पे हल देखने को मिल सकता है, ठीक है। लेकिन कुछ जगहों पे, क्योंकि आजकल तो भाई हमारी जो विज्ञान है उसने तरक्की कर ही ली है, तो नई नई मशीन्स आती जा रही हैं, है ना, तो कुछ ही जगह पे देखने को मिल सकता है। तो इसका इसका यूज़ कहाँ कहाँ होता है? इसका उपयोग जुताई करने के लिए, खाद उर्वरक मिलाने के लिए, इसके साथ खर खरपतवार जो होती है उसको निकालने के लिए और मिट्टी खुरचने के लिए किया जा सकता है। यहाँ पे देखिए आपको हल का चित्र दिखाई दे रहा है, ये आपको हल दिख जाएगा, ऐसे बैलों से उसको लगा दिया जाता है। अब मैं आपको बता दूं यहाँ पे पार्ट दिए हुए हैं। अगर ये वाली लाइन की बात करूं, ये जो हल में ऐसे डंडी जैसा होता है, ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है हल शेफ्ट। इधर बात करूं, जो इधर ये लगा हुआ है, तो ये क्या कहलाता है? फाल। ये देखिए ये वाला पार्ट है ना, ये पार्ट क्या कहलाता है? फाल। और ये जो लगे हुए हैं इसकी बात करें तो इसको क्या कहते हैं? जोत, ठीक। अब इसके निचले हिस्से में देखिए आपको ऐसा ये दिख रहा है व्हाइट कलर का शाइनी सा, बेटा ये होती है ब्लेड, ठीक है, ये होती है ब्लेड। और ये जो होती है ये बहुत पॉइंटेड होती है, इसी को मिट्टी के अंदर गड़ाया जाता है और ये ऐसे चलाती जाती है। ये आप देख रहे हैं इस चित्र में, ये क्या कर रहा है किसान जो है, दो बैल से उसने बांध दिया है जोत को, ये फाल से क्या जुड़ा हुआ है? हल जुड़ा हुआ है। और ये हल के जो ये वाला पार्ट है ना, ये वाला भाग, ये देखिए अंदर मिट्टी के अंदर घुसा हुआ है। और जब ये बैल चलते जाएंगे तो ये मिट्टी को कैसे करते जाएंगे? खुरचते हुए जाएंगे, है ना। तो मिट्टी नीचे वाली मिट्टी कहाँ आ जाएगी? ऊपर आती चली जाएगी। तो इस तरह से ये जो प्रक्रिया होती है, ये जुताई की प्रक्रिया हल के माध्यम से की जाती है। हल समझ आ गया। दूसरा कृषि औजार देखें, चलिए हम्म तो दूसरा क्या है भाई? दूसरा है कुदाली, ठीक है। यह एक सरल औजार है, जैसा उसका नाम है सरल सा कुदाली, तो ऐसे ये सरल सा औजार है, ठीक है। अभी दिखाती हूँ कितना सरल है, जिसका उपयोग खरपतवार निकालने एवं मिट्टी को पोला करने में किया जाता है। इसका प्रयोग हम कहाँ कहाँ करते हैं? इसका प्रयोग हम खरपतवार निकालने के लिए और मिट्टी को पोला करने के लिए, पोला करने के लिए मतलब कि जुताई में करते हैं, ठीक है। ये दिख रही है आपको कुदाली, दिखा कितना सरल औजार है, है ना, कुछ भी नहीं है इसमें, देखिए बस ऐसे दिख रहा है सरल सा औजार। तो देखिए ये होती है कुदाली, इसके इस भाग को कहते हैं पकड़, ठीक है, जहां से पकड़ते हैं उसको कहते हैं पकड़। और ये जो दिख रहा है जाता हुआ, इसको क्या कहते हैं? हैंडल। ये जो हो गई, ये हो गए जोत। ये मैंने जो अभी बताए थे जोत कहाँ लगते हैं? बैलों पे लगते हैं ना। यहाँ पे ये जो एक दिख रही है बड़ी सी लंबी सी, ये हो गई इसकी छड़, और यहाँ पे एक मुड़ी हुई प्लेट होती है, ठीक है। तो इस तरह की एक कुदाली होती है, इसका प्रयोग क्या खरपतवार निकालने के लिए और जुताई करने के लिए किया जाता है। और एक और की बात कर लें, एक और कृषि यंत्र की, तो ये हो जाता है कल्टीवेटर, ठीक है। तो कल्टीवेटर क्या होता है? आजकल जुताई ट्रैक्टर द्वारा संचालित कल्टीवेटर से की जाती है। कल्टीवेटर के प्रयोग से श्रम और समय दोनों की बचत होती है। तो देखो बेटा, मैंने बताया था कि हल जो है वो बहुत पुराने टाइम से उपयोग किया जा रहा है, तो पुराने लोग ये करते थे। आजकल की अगर हम बात करें तो आजकल किसका प्रयोग किया जाने लग गया है? ये कल्टीवेटर का प्रयोग किया जाने लग गया है। कल्टीवेटर को क्या करते हैं, जिनके पास ट्रैक्टर होता है तो वो लोग ट्रैक्टर में कल्टीवेटर को लगाते हैं और फिर उसके बाद क्या करते हैं, अपने खेत में जुताई का काम कर, कर लेते हैं। कल्टीवेटर जो होता है वो कुछ इस टाइप से होता है, उसमें ऐसी ऐसी ब्लेड लगी होती हैं इस टाइप की, ठीक है। तो देखो कितनी सारी ब्लेड हैं। अभी हल में क्या था, हल जब हमने पीछे देखा था एक ही ब्लेड लगी थी, इसमें देखो कितनी सारी ब्लेड्स लगी है। तो ये एक टाइम में काफ़ी सारी जगह को एक साथ क्या कर देता है, उसकी जुताई कर देता है। तो इससे क्या होता है, इससे दो चीज़ों की बहुत ज़्यादा बचत होती है। एक तो है श्रम, क्योंकि अब ना तो हल च, हल चलाते टाइम ना तो किसान को थकना पड़ रहा है, ठीक है, और ना ही बैलों को थकना पड़ पड़ रहा है, क्योंकि ये मशीन के द्वारा हो रहा है। ट्रैक्टर में बस बैठा वो और गाड़ी की तरह चलाता जा रहा है किसान। तो किसान जो ये देखो बैठा हुआ है ना, तो अब ये बैठे बैठे काम कर रहा है, अब इसको चलना नहीं पड़ रहा, तो श्रम जो है वो बच गया, इसका भी बच गया, बैलों का भी बच गया। दूसरा क्या होता है, क्योंकि जब वो पैदल चल चल के चला रहा है हल, बैलों की जो जितनी भी गति है उसके हिसाब से जुताई हो रही है, है ना। लेकिन अब जो है ये एक ट्रैक्टर चल रहा है, तो ट्रैक्टर बैलों से तेज चलता है, तो इससे दूसरी चीज़ क्या होती है, समय की भी बचत होती है। जितने समय में बैल एक खेत को करते हैं उतने समय में तो ट्रैक्टर कितने दो या तीन खेत कर डालेगा। तो इसमें क्या श्रम एवं समय दोनों की बचत होती है, ठीक है। इस यहाँ तक समझ आ गया, आगे देख लें। चलो चलिए, तो बात अब हम आगे क्या देख लेते हैं, अब हम देख लेते हैं बुआई।
तो अगर हम बुआई की बात करें, जिसको हम पहले से समझ चुके हैं, ये फसल उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण चरण है। जिस तरह से मिट्टी को तैयार करना एक महत्वपूर्ण चरण है, पहला चरण है, उसी तरह से जो बुआई होती है ये भी फसल उत्पादन का कैसा बहुत ही महत्वपूर्ण चरण है, ठीक है। अब देखो, बोने से पहले अच्छी गुणवत्ता वाले साफ एवं स्वस्थ बीजों का चयन किया जाता है। अब क्या होता है, जब बोया जाता है, जब बीजों को बोते हैं तो देखिए हम क्या खराब बीज तो नहीं बो सकते, तो बोने से पहले क्या किया जाता है, उनको देखा जाता है कि उसमें से जो अच्छी गुणवत्ता वाले बीज हैं उन्हीं का चयन किया जाता है और उन्हीं को फिर बोया जाता है, ठीक है। किसान अधिक उपज देने वाले बीजों को प्राथमिकता देते हैं। अब किसान प्राथमिकता किसे देते हैं? सबसे पहले किन बीजों को छांटते हैं? जो अच्छी उपज दे सकते हैं। अच्छी उपज देंगे तभी, जो अच्छी उपज देंगे उन्हीं बीजों को लगाएंगे ना, क्योंकि अगर हमने ऐसे कोई से भी बीज उठा के लगा दिए और उनसे उपज अच्छी नहीं हुई तो इससे नुकसान किसका होगा? इससे नुकसान तो किसान का होगा। तो किसान क्या करता है, पहले बीजों का चयन करता है, फिर उसमें से जो उसे अच्छे बीज मिल जाते हैं उन बीजों को वो अपने खेत में लगाता है। अगर उनकी मात्रा कुछ कम होती है तो फिर बाद में जो उससे थोड़े से हल्के होते हैं उनको लगाता है, लेकिन पहली प्राथमिकता वो किसको देता है? ऐसे बीजों को देता है जिससे उसको अच्छी उपज प्राप्त हो, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूँ बीजों का चयन, तो बीजों का चयन क्या होता है, एक हमको क्रियाकलाप दी हुई है, हमारी पहली क्रियाकलाप, जिसमें दिया है एक बीकर लेकर इसे पानी से आधा भर लीजिए। एक बीकर ले लें या आपके घर में कोई भी बर्तन हो उसको ले लें, उसको क्या करो, पानी से आधा भर लो, ठीक है। इसमें एक मुट्ठी गेहूं के दाने डालकर भली भांति हिलाइए। अब क्या करो, एक मुट्ठी गेहूं के दाने लो, उसमें डाल दो और फिर उसको हिलाओ। अब ऐसा भी नहीं हिलाना है कि पानी फैल जाए, ऐसे हिलाना है कि बीज जो हैं वो उसके अंदर क्या हो जाए, अंदर तक सतह तक पहुंच जाए, ठीक है। कुछ समय प्रतीक्षा करें, जब वो सारे बीज जो हैं वो गीले हो जाएं तो उनको वैसा का वैसा रख के थोड़ी देर हमको इंतजार करना है, थोड़ी देर हमको प्रतीक्षा करनी है और फिर उसके बाद जो होगा वो हमको देखना है, मतलब कि उसका अवलोकन करना है। तो देखो होता क्या है, यहाँ पे मैंने दो पिक्चर ली हुई है आपके सामने। एक पिक्चर में देखिए आपको क्या दिख रहा है, एक ग्लास में पानी लिया है, दोनों पिक्चर में ही ग्लास में पानी दिख रहा है। दोनों में क्या किया, कुछ कुछ बीज डाले गए। अभी किस चीज़ के बीज हैं, हम किसी भी चीज़ के बीज ले सकते हैं, ठीक है। बीज डाले गए, जो बीज अच्छे भारी थे, जो अच्छी उपज देने वाले थे, वो क्या हुआ, वो पानी की सतह में नीचे जाके क्या हो जाते हैं, बैठ जाते हैं। और जो बीज की गुणवत्ता अच्छी नहीं होती, जो हल्के होते हैं, जो अच्छी उपज नहीं दे सकते, वो ऊपर क्या करने लगते हैं, पानी की सतह पर तैरने लग जाते हैं, ठीक है। तो किसान को इस तरह से पता चल जाता है कि कौन से अच्छे बीज हैं और कौन से कम उपज देने वाले बीज हैं। तो इस तरीके से हम अपने घर पर भी अच्छे बीजों का चयन कर सकते हैं। आगे चलें, आगे देखें, चलिए आगे क्या है कि अब बुआई के लिए भी कुछ परंपरागत औजारों का प्रयोग किया जाता है। ये परंपरागत औजार हैं। देखिए औजार जो हैं हम जितने भी कृषि में उपयोग कर रहे हैं आजकल दो तरह के हो गए। एक तो परंपरागत हो गए जो पुराने समय से चले आ रहे हैं, ठीक है, और उसके बाद अभी जो आ गए हैं उनकी बात करें तो वो कैसे हो गए हैं, वो आधुनिक कहलाते हैं। जो अभी जितनी मशीनें आ गई हैं, अगर मशीनें वाली किस, मशीन वाले किसी भी औजार की बात करें तो वो किसके अंतर्गत आ जाता है, वो आधुनिक के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। और पुराने जितने होते हैं जो बहुत काफ़ी पुराने समय से उपयोग में लाए जा रहे हैं वो सब क्या कहलाते हैं, वो परंपरागत औजार कहलाते हैं। तो हम यहाँ पे पहले परंपरा परंपरागत औजार की बात करते हैं तो वो क्या है, वो है कीप। अब कीप क्या होता है, तो पुराने समय से बुआई के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। देखिए मैंने कहा ना परंपरागत मतलब कि बहुत पुराने समय से जिसका प्रयोग किया जाता है, तो कीप का प्रयोग जो है वो आज नहीं बहुत पुराने समय से ही किया जा रहा है। बीजों को कीप के अंदर डालने पर यह दो या तीन सिरे वाले पाइपों से गुजरते हुए मिट्टी को भेदकर बीज को स्थापित कर देते हैं। अब ये लगाते कैसे हैं, कीप जो होता है ऊपर से कीप रहता है, फिर नीचे से, से पाइप जाती है और वो पाइप नीचे जाके तीन या चार मुंह में बट जाती है और उसको क्या करते हैं, मिट्टी के अंदर डाल देते हैं। और ऊपर से जब बीज गिराए जाते हैं तो वो उस पाइप के माध्यम से बीज जाके तीन से चार जगह पे स्थापित हो जाते हैं। तो कीप जो है वो इस तरह से कार्य करता है। देखिए यहाँ पे आपको एक कीप की पिक्चर भी दिख रही होगी। ये खेत है, खेत में ही चलते जा रहे हैं हल, ठीक है, सॉरी बैल चलते जा रहे हैं हल के माध्यम से। यहाँ पे इन्होंने ये कीप को फंसा लिया है। देखिए आपको ये कीप का, मैं ये हटा देती हूँ, ये देखिए ये कीप का मुंह दिख रहा है, ठीक है, ऐसे शेप का रहता है, ये कोन कोन जैसा ऐसा रहता है। फिर यहाँ से ऐसी पाइप रहती है, तो ये पाइप दिख रही है और ये जो नीचे जमीन के अंदर चले गए हैं, यहाँ से इसके तीन या चार मुंह वाले ऐसे पाइप लगे रहते हैं और ये मिट्टी के अंदर चले गए। अब जब यहाँ से बीज डाले जाते हैं तो एक बीज यहाँ लग गया, एक बीज यहाँ लग गया, एक बीज यहाँ लग गया और एक बीज यहाँ लग गया, है ना, समझ है। तो इस तरीके से ये कार्य करता है, ठीक है। कीप देख लिया, आगे बढ़े दूसरे औजार की तरफ। तो चलिए हमारा दूसरा औजार क्या है, सीड ड्रिल। अब सीड ड्रिल जो है ये कैसी मशीन है, ये एक आधुनिक मशीन है। तो ये हमारे किस औजार में आ जाएगा, आधुनिक औजार में आ जाएगा, ठीक है। ये आधुनिक कृषि औजार या फिर आधुनिक बुआई औजार कहलाएगा। अब देखिए सीड ड्रिल क्या होता है, देखो सीड जो शब्द है ये तो इंग्लिश से आया है, क्योंकि बीज को इंग्लिश में क्या कहते हैं, सीड कहते हैं, और क्योंकि ये सीड को ड्रिल कर देता है इसीलिए इसका नाम क्या हो गया, इसका नाम सीड ड्रिल हो गया, ठीक है, है ना इंटरेस्टिंग सा नाम।
बस उसके नाम में ही उसका काम छुपा हुआ है। आगे देखते हैं, आजकल बुआई के लिए ट्रैक्टर द्वारा संचालित सीड ड्रिल का प्रयोग होता है। अब ये जो सीड ड्रिल होता है इसका प्रयोग, जैसे अभी क्या कर रहा था, कीप को किसान कैसे प्रयोग कर रहा था कि हल में उसने लगा दिया कीप और हल चलता जा रहा है और कीप से वो बीज डालता जा रहा है। लेकिन अगर मैं सीड ड्रिल की बात करूं तो ना तो सीड ड्रिल को डायरेक्ट किसान चला सकता है, ना ही हल की मदद से चला सकता है। सीड ड्रिल को किसकी मदद से चलाया जा सकता है? सीड ड्रिल को ट्रैक्टर की मदद से चलाया जा सकता है, ठीक है। इसके द्वारा बीजों में समान दूरी व गहराई बनी रहती है। देखिए आपको यहाँ पे सीड ड्रिल का एक की एक पिक्चर दिख रही है। ये जो नीचे लगे हुए हैं ना, इन, ये जो है ये नीचे चले जाते हैं मिट्टी के अंदर। तो देखिए इनके बीच में बराबर दूरी है, है ना, और ये अंदर तक जाते हैं इतना पार्ट, तो गहराई भी अच्छी मिल जाती है। तो ये जो है ये हर बीज को अच्छी ज़मीन के अच्छे गहराई तक और समान दूरी पे लगाता है। इनके बीच की दूरी क्या रहती है, समान रहती है, जिससे क्या होता है जब वो बीज बढ़ना शुरू होते हैं, फसल बनना शुरू होते हैं, तो फसल जो है उनको उनके अपनी बगल वाली जो उनकी फसलें हैं उनके बीच में एक आ, समान जो स्पेस यानी जगह रहती है। अगर मैं बात करूँ, अब मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ, क्यों जगह की आवश्यकता है, तो मैंने जब आपको चैप्टर समझाया था, जब हमने पाठ में बात की थी सीड ड्रिल के बारे में और फसलों के बारे में, तो मैंने आपको एक बहुत ज़रूरी बात बताई थी कि इनके बीच में समान दूरी होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि अगर ये पास पास आ जाएंगे और जब ये बढ़ना शुरू करेंगे तो इनको जगह की आवश्यकता पड़ेगी। और अगर दो बीज को इतनी पास लगा दिया, बीज तो छोटा होता है, हमको तो लगेगा हमने तो दूर दूर लगाया है, लेकिन जब ये बीज धीरे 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 बढ़ना शुरू कर, करेगा, बड़ा होगा, तो फिर ये क्या होंगे, ये दोनों एक दूसरे से टकराने लगेंगे, इनको जगह की कमी हो जाएगी, और जब जगह की कमी होगी तो वो पौधा अच्छे से बढ़ नहीं पाएगा। इसलिए सीड ड्रिल जो है वो समान दूरी पे बीजों को स्थापित करता है, ठीक है, तो इसलिए भी ये बहुत उपयोगी होता है। आगे देखें, सीड ड्रिल द्वारा बुआई करने से समय व श्रम दोनों की ही बचत होती है। अब जब सीड ड्रिल से बुआई की जाती है तो क्या होता है, समय और श्रम दोनों की ही क्या होती है, बचत होती है। क्यों? क्योंकि कम समय में ये ट्रैक्टर द्वारा संचालित होता है, तो ट्रैक्टर जल्दी जल्दी चलता है, तो जब जल्दी जल्दी चलता है तो जल्दी जल्दी काम हो जाता है, तो समय बच जाता है। दूसरी चीज, श्रम भी बच जाता है। श्रम कैसे बचता है? जब किसान खेत में हल लेके चल रहा था तो चलते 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 पूरे खेत को कवर करते करते वो थक जाता था, उसका श्रम जो था उसको ज्यादा करना पड़ता था। लेकिन वहीं अगर ट्रैक्टर की बात करें तो वो ट्रैक्टर के ऊपर बैठ जाता है और कार की तरह ट्रैक्टर को चलाता रहता है, तो उसका श्रम जो है बैठे बैठे उसका काम हो रहा है, तो श्रम क्या है, कम हो गया, तो इस समय और श्रम दोनों की ही बचत कर देता है, ठीक है। आगे देखते हैं, पौधों को अत्यधिक घने होने से रोकने के लिए बीजों के बीच उचित दूरी होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। यही तो मैं अभी आपको बता रही थी कि पौधों को अत्यधिक घने होने से रोकने, क्योंकि अगर वो पास पास हो गए तो वो बहुत घना दिखेगा कि एक पौधा भी है, फिर दूसरा भी वहीं से निकल रहा है, तीसरा भी वहीं से निकल रहा है, एक तो वो बहुत घना दिखेगा, दूसरा उनको जगह नहीं मिलेगी। तो अत्यधिक घने होने से रोकने के लिए बीजों के बीच में उचित दूरी होना बहुत जरूरी है, ठीक है। पौधों के बीच उचित दूरी होने से पौधों को सूर्य का प्रकाश, पोषक एवं जल पर्याप्त मात्रा में प्राप्त होता है। तीन चीजें, सूर्य का प्रकाश, पोषक एवं जल, ये तीनों चीजें उनसे बंटती नहीं हैं। जब वो समान दूरी रहती है तो इसको इसका सूर्य का प्रकाश मिलता है, इसको इसका सूर्य का प्रकाश मिलता है, इसको इसके जल मिलता है, इसको इसका जल मिलता है, और पोषक जो जमीन से मिट्टी से इनको मिलते हैं ना, वो भी इनको अपने अपने मिलते हैं। जब ये पास हो जाते हैं तो इनके पोषक तत्व, जल, सूर्य का प्रकाश सब बट जाता है और दोनों को कम कम मिलता है, जिससे इनका विकास नहीं हो पाता है। इसलिए इनके बीच में समान दूरी होना बहुत आवश्यक है, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गया। सीड ड्रिल को आपने देख लिया, आगे देखें, चलिए आप देखिए, वे पदार्थ जिन्हें मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने के लिए मिलाया जाता है उन्हें खाद एवं उर्वरक कहते हैं। अब हम बात किसकी करने वाले हैं? हम बात कर रहे हैं खाद एवं उर्वरक की, कि खाद क्या होते हैं और उर्वरक क्या होते हैं। तो वे पदार्थ जिन्हें मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने के लिए मिलाया जाता है, जब मिट्टी के पोषक स्तर, पोषक तत्व क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, तो उसके पोषक तत्वों को बढ़ाने के लिए क्या किया जाता है, उसमें या तो खाद मिलाई जाती है या फिर उर्वरक मिलाए जाते हैं। तो खाद एवं उर्वरक मिलाना इसलिए जरूरी हो जाता है, ठीक है। ये हमारी कौन सी पद्धति है? हमने पहले मिट्टी को तैयार किया, ठीक है, पहला, फिर दूसरा हमने क्या किया, बुआई किया। अब हम ये तीसरा वाला पढ़ रहे हैं। तीसरा काम क्या है हमारा, मिट्टी में खाद एवं उर्वरक को मिलाना, ठीक है। तो ये तीसरी पद्धति है आपकी। अब यहाँ पे खाद के बारे में हम जानते हैं, क्या इन दोनों को अलग अलग पढ़ेंगे। अभी तो हमने यहाँ पे देख लिया कि उनको खाद एवं उर्वरक कहते हैं, पर क्या खाद एवं उर्वरक दोनों एक जैसे होते हैं, क्या दोनों समान हैं? तो नहीं बेटा, खाद अलग होती है और उर्वरक अलग होता है। तो पहले हम समझते हैं कि खाद क्या होती है, फिर हम देखेंगे उर्वरक क्या होते हैं। तो खाद की अगर मैं बात करूं तो पौधे व फसल मिट्टी में उपस्थित खनिज पदार्थों का प्रयोग अपनी वृद्धि के लिए करते हैं। अब पौधे जो होते हैं, अब पौधे में जो फसल, पौधे की बात करूं या फसल की बात करूं तो वो क्या करते हैं, अपने पोषक तत्वों की भरपाई किससे करते हैं? पहली चीज तो वो अपना खाना बनाते हैं, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया से। दूसरा, कुछ पोषक तत्व वो कहाँ से लेते हैं, वो मिट्टी से लेते हैं। तो मिट्टी में जो उपस्थित खनिज पदार्थ होते हैं उनका प्रयोग करते हैं वो अपनी वृद्धि के लिए। फसलों के लगातार उत्पादन से मिट्टी में कुछ पोषक पोषकों की कमी हो जाती है। इस क्षति की पूर्ति के लिए किसान खेतों में खाद देते हैं और यह प्रक्रिया खाद देना कहलाती है।
अब अगर मैं बात करूं कि जब ये जो फसलें हैं, जब ये लेते जा रही हैं उनके खनिज पदार्थों को, तो इससे क्या होगा? इससे कभी-कभी ऐसा होता है कि जो मिट्टी के पोषक तत्व होते हैं उसमें कमी आ जाती है, और क्योंकि फसल तो हमको कंटिन्यू लगानी है, मतलब किसान जो है उसको तो निरंतर लगानी पड़ेगी ना फसल, क्योंकि अगर वो रुक गया तो फसल का उत्पादन रुक जाएगा, और फसल का उत्पादन रुक जाएगा तो हमको अनाज कैसे मिलेगा, हमको भोजन कैसे मिलेगा, है ना। तो उसको तो लगातार निरंतर क्या करना पड़ता है, फसल लगानी पड़ती है अपने खेत में। अब अगर वो देखे कि उसके मिट्टी मिट्टी से सारे पोषक तत्व तो फसल ले रही है, अब वो अपनी मिट्टी को पोषक तत्व तो कैसे देगा? अगर वो कई सालों तक उसको छोड़ देगा कि अपने पोषक तत्व तो बना ले, तब तो फिर वो अनाज ही नहीं बना पाएगा, है ना। तो वो क्या करता है, वो खाद एवं उर्वरक की मदद ले, ले लेता है। तो उन जो पोषक तत्वों की कमी हो रही है उन पोषक तत्वों को बनाए रखने के लिए वो उसमें क्या मिला देता है, वो उसमें खाद मिला देता है। और ये जो प्रक्रिया होती है, खाद मिलाने की प्रक्रिया होती है, इसी को क्या कहते हैं, खाद देना कहते हैं, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ प्रश्न आ जाए कि खाद देना किसे कहते हैं, तो आप आसानी से आप उत्तर दे सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। आगे, खाद एक कार्बनिक जैविक पदार्थ है जो कि पौधों या जंतु अपशिष्ट से प्राप्त होती है। अब खाद जो है वो कैसी, क्या है, एक कार्बनिक पदार्थ है, एक जैविक पदार्थ है, और ये प्राप्त कहाँ से होता है, ये पौधों या जंतु के अपशिष्ट से प्राप्त होता है। ना तो पौधों को डायरेक्टली लिया जाता है, ना ही जंतु को ऐसा कि मार के हमने खुद से मारा फिर उसके बाद हमने खाद बनाई, नहीं, ये जंतु और पौधों के अपशिष्ट पदार्थ जो होते हैं, जो बचे खुचे पदार्थ मिलते हैं, उनसे क्या बन जाता है, खाद बन जाती है। इसीलिए ये कैसा पदार्थ होता है, ये कार्बनिक पदार्थ होता है, ये जैविक पदार्थ होता है, इसमें किसी भी तरह के कोई रसायन नहीं मिले होते। अब अगर मैं जंतु एवं पौधे अपशिष्ट की बात करूं तो ये क्या होते हैं, पौधों के अपशिष्ट मतलब कि जैसे पेड़ में देखा होगा आपने कि एक पेड़ की पत्तियां जब हवा चलती है तो जो सूखी हुई पत्तियां होती हैं वो निरंतर गिरती रहती हैं, है ना, हवा चलती है तो वो गिरती रहती हैं। तो ये जो पत्तियां हैं ये नीचे आके किससे मिल जाती हैं, ये मिट्टी में मिल जाती हैं। और जब ये मिट्टी में मिल जाती हैं तो ये क्या काम करती हैं, ये खाद का काम करती हैं। दूसरी चीज़, टहनियाँ, पतली पतली जो टहनियाँ होती हैं पेड़ों की, वो भी सूख के क्या होता है, गिर जाती हैं। तो ये भी किसका कार्य करती हैं, ये भी अपशिष्ट पदार्थ का कार्य करती हैं। तो ये तो हो गए पौधे के अपशिष्ट पदार्थ। अगर मैं जंतु के अपशिष्ट पदार्थ की बात करूं तो जंतु जो अपने शरीर का मल त्याग करते हैं, मूत्र त्याग करते हैं ना, जैसे गाय का गोबर, भैंस का गोबर, इनके जो गोबर होते हैं ये किसका कार्य करते हैं, ये भी खाद का कार्य करते हैं, क्योंकि ये क्या है, ये जैव अपशिष्ट है, ठीक है। तो समझ आया, इनसे प्राप्त होती है, क्या प्राप्त होती है इनसे, इनसे खाद प्राप्त होती है। आगे देखिए, खाद को बनाने के लिए अब ये हमें ये भी बता रहे हैं कि आप खाद कैसे बना सकते हैं। एक किसान जो है वो खाद को अपने घर में, मतलब अपने खेत में बना सकता है, बहुत आसानी से बना सकता है। उसको कोई बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ऐसे किसी सामान की ज़रूरत नहीं होती कि उसको मिल ही ना सके। तो देखिए, खाद को बनाने के लिए क्या करना होगा, एक गड्ढे में पादप व जंतु अपशिष्ट को डाल दीजिए। एक गड्ढा कीजिए, उस गड्ढे में जितना भी पौधों से अपशिष्ट पदार्थ मिलता है, पौधों की जितनी पत्तियां हैं, पौधों की जितनी टहनियां हैं, अगर कोई फल सड़ के गिर गया है तो वो भी उठा के, उसके फूल अगर गिर रहे हैं तो वो भी उठा के, जितने अपशिष्ट पदार्थ हैं इन सबको उस गड्ढे में डाल दीजिए। दूसरा चीज़, जो जंतु के अपशिष्ट हैं, जैसे जंतुओं के जो अपशिष्ट मल मिलता है उसको, और ठीक है, अगर कोई जीव जो है, जैसे कोई जंतु अगर मर जाता है और वो ज़मीन पर पड़ा रहता है तो वो भी बेटा वो सारा वो किस में अपघटित हो जाता है, वो मिट्टी में ही अपघटित हो जाता है। और मिट्टी के लिए किसका कार्य करता है, वो खाद का कार्य करता है। लेकिन यहाँ पे हम जंतु के अपशिष्ट में किसकी बात कर रहे हैं, मल की बात कर रहे हैं उसके, ठीक है, गोबर की बात कर रहे हैं उसके। फिर इसे अपघटन के लिए खुले में छोड़ दीजिए। अब क्या करिए, अब इसको कुछ दिनों के लिए खुले में छोड़ दीजिए, ठीक है। अब हमें इस पे मतलब ऐसा नहीं कि इसमें पानी डालने जाना है या कुछ ऐसे कार्य करने, कुछ नहीं करना है। बस हमने सारे गड्ढे में सारे अपशिष्ट पदार्थ डाले और इसको कुछ दिनों के लिए हमने क्या किया, अपघटित होने के लिए छोड़ दिया। अब क्या होगा, सूक्ष्म जीवों के द्वारा इसका अपघटन कर दिया जाएगा। अब धीरे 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 उसमें कौन बन जाएंगे, उसमें सूक्ष्म जीव आ जाएंगे। और उस गड्ढे में मिट्टी तो होगी ही, है ना, जब हम मिट्टी में, मिट्टी के अंदर गड्ढा बना रहे हैं ना, तो जो मिट्टी में उपस्थित सूक्ष्म जीव थे वो भी वहां पर आ जाएंगे और वो धीरे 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 उस पूरे पदार्थ को क्या करने लगेंगे, उसको अपघटित कर देंगे। और जब वो अपघटित हो जाएगा, जब उसका अपघटन हो जाएगा तो वो क्या कहलाएगा, यही खाद कहलाती है और वही खाद में बदल जाएगी। तो किसान जो है वो अपनी फसलों के लिए, अपनी मिट्टी के लिए खाद इसी तरह से बनाते हैं, ठीक है। तो ये खाद समझ में आया आपको? चलिए आगे देखते हैं। आगे अब हम बात करेंगे उर्वरक की। खाद देख लिया आपने, खाद होती क्या है, कैसे बनती है, बनाया कैसे जा सकता है, हमने सारी चीजें जान ली। अब हम बात किस पे करेंगे, अब हम बात करते हैं उर्वरक पे। तो उर्वरक क्या होते हैं, उर्वरक रासायनिक पदार्थ होते हैं जो विशेष पोषकों से समृद्ध होते हैं। अब उर्वरक की अगर मैं बात करूं तो उर्वरक, जैसे अभी हमने खाद बनाई ना, इतना आसान नहीं है उर्वरक को बनाना। उर्वरक जो है वो रासायनिक पदार्थ होते हैं, मतलब कि इसमें रसायनों की ज़रूरत पड़ती है इसे बनाने के लिए। दूसरी चीज़, ये कैसे विशेष पोषकों से समृद्ध होते हैं। जैसे अभी मैंने खाद की बात की तो खाद में हमको ये पता नहीं कि उसमें कौन कौन से पोषक तत्व हैं। उसमें बहुत सारे पोषक तत्व हो सकते हैं, उसमें कोई पोषक तत्व कम भी हो सकता है, कोई पोषक तत्व बहुत ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि हमने किसी भी चीज़ की मात्रा को गिना नहीं था, हमने बस खाद बना ली थी। लेकिन उर्वरक कैसे बनाए जाते हैं, उर्वरक जब बनाते हैं तो उसमें विशेष पोषक तत्व होते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए हमको हमारी मिट्टी को फास्फोरस देना है, क्योंकि हमारी मिट्टी में फास्फोरस की कमी हो गई है, तो हम उसी उर्वरक का प्रयोग करेंगे जिसमें क्या हो, विशेष रूप से फास्फोरस ही हो, ठीक है। तो जब ये उस रसायन में सबसे ज़्यादा क्या होगा, उस रसायन में फास्फोरस का प्रयोग किया गया, मतलब फास्फोरस प्रयोग करके उस उर्वरक को बनाया गया होगा। तो उर्वरक जो होते हैं वो किसी विशेष पोषक तत्वों से ही भरे होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि उसमें कुछ भी है, ये भी आ गया, नाइट्रोजन भी आ गया, पोटेशियम भी आ गया। कभी-कभी कुछ ऐसे भी होते हैं जिनमें तीन चार चीज़ें साथ में होती है, कुछ-कुछ सिर्फ एक ही एक ही मतलब कि पोषक तत्व देने वाले होते हैं। तो इस तरह से उर्वरक बनते हैं। अब इनकी बात करें आगे, तो इनका उत्पादन फैक्ट्रियों में किया जाता है। अभी हमने खाद तो भाई खेत में बैठे-बैठे बना ली थी, लेकिन उर्वरक की अगर मैं बात करूं तो उर्वरक कहाँ बनता है? उर्वरक फैक्ट्रियों में ही इनका उत्पादन किया जा सकता है। हम ऐसे खेत में, अपने घर में, कहीं भी खुले स्थान में उर्वरक को नहीं बना सकते हैं, ठीक है। उर्वरक के उदाहरण की अगर मैं बात करूं तो कौन-कौन से उर्वरक आते हैं? यूरिया जो हो गया वो क्या होता है, एक उर्वरक होता है। अमोनियम सल्फेट क्या होता है, यूरिया सॉरी उर्वरक होता है। सुपर फास्फेट क्या होता है, यूरिया होता है। पोटाश क्या होता है, यूरिया होता है। और एक एनपीके मतलब कि नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम, ये भी क्या होता है, ये भी उर्वरक होता है, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गया, उर्वरक समझ लिया, उर्वरक बनता कहाँ है देख लिया, उर्वरक के उदाहरण देख लिए। आगे देखते हैं, इनके प्रयोग से फसलों की अच्छी उपज प्राप्त करने में सहायता मिलती है, परंतु उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग से मिट्टी की उर्वर-, उर्वरता में कमी आती है। देखिए होता क्या है, उर्वरक की जब हम, उर्वरक का जब हम प्रयोग करते हैं तो हमारी फसल जो है वो तो बहुत अच्छी उपज देती है, क्योंकि क्या करते हैं हम, जिस भी पोषक तत्व की कमी है वो पोषक तत्व बहुत अच्छे से दे देते हैं, तो फसल तो बहुत अच्छी होती है। लेकिन इसका एक नुकसान भी है, अगर हम उर्वरक का अत्यधिक उपयोग करते हैं, अगर अधिक मात्रा में डाल देते हैं तो उससे पौधे, फसल तो अच्छी मिल जाती है एक बार की, लेकिन जो मिट्टी होती है उसकी उर्वरता क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है, ठीक है। वो धीरे धीरे कैसी हो जाती है, अनउपजाऊ हो जाती है, वो उपज देना बंद कर देती है। इनके अधिक प्रयोग से जल प्रदूषण में वृद्धि होती है और साथ में दूसरा नुकसान ये क्या पहुंचाते हैं, इनका ज़्यादा प्रयोग करने से जल प्रदूषण भी बढ़ता है, ठीक है। आगे देखें, यहाँ तक देख लिया। अब यहाँ पे हमारी आ जाती है क्रियाकलाप सेकंड 1.2। तो हम देख लेते हैं क्रियाकलाप सेकंड में ये हमसे क्या बोलते हैं, क्या ऐसी एक्टिविटी करने के लिए बोल रहे हैं। इन्होंने बोला मूंग अथवा चने के बीज लेकर उन्हें अंकुरित कीजिए। मूंग के जो बीज होते हैं वो ले लीजिए, चने के जो बीज होते हैं वो ले लीजिए, उनको क्या करिए, अंकुरित करिए। अब अगर आपको ये नहीं पता कि उनको अंकुरित कैसे करना है तो बेटा पहले उनको गला दो कुछ दिन पानी में, है ना, पानी में डुबो के रखो, फिर उसके बाद उनको निकाल लो और एक कपड़े में बांध के हल्की सी नमी दे करके रख दो। फिर एक दो दिन बाद अब जब आप देखोगे तो उसमें से आपको व्हाइट कलर का, सफ़ेद कलर का अंकुरण दिखेगा। तो वही हम कहते हैं कि उसको अंकुरित होना, इसी को कहते हैं। तो ऐसा अंकुरित कर लिया, ठीक है। जब वो अंकुरित हो गया फिर क्या करना है, इनमें से एक ही आकार वाले तीन नवोद्भिद छांट लीजिए। अब हमने बहुत सारे दाने लिए, एक मूंग का दाना तो लेंगे नहीं, हमने बहुत सारे लिए थे, तो उसमें से हमको कितने तीन दाने ऐसे छांट लेने हैं जिनमें एक ही आकार का, मान लीजिए ये आपके मूंग का दाना है तो एक में इतना अंकुरण आया है, यहाँ पे मैं बहुत सारे दाने बना देती हूँ, ठीक है, समझाने के लिए कि कह क्या रहे हैं। एक में अंकुरण इतना है, एक में अंकुरण इतना है, एक में इतना है, एक में इतना, और समझ लीजिए इतना। अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे और भी होंगे, लेकिन मैं यहाँ पे कुछ बनाया है मैंने। ये हमारे पास क्या है, मूंग के दाने हैं। अब इन सब में देखिए ये अंकुरण है, ये जो ऊपर दिख रहा है ना भाग, पीले से दिखाऊं क्या मैं, शायद और अच्छे से समझ आए। तो ये जो है ये अंकुरण के भाग हैं, ठीक है, ये अंकुरण निकला है इसमें। अब इन्होंने बोला कि तीन एक ही बराबर नवोद्भिद यानी नए जो निकले, तो देखिए इसका इतना अंकुरण दिख रहा है आपको, इसका अंकुरण इतना है, इतना है। अब ये बताइए इसमें इतना बड़ा अंकुरण है, इसकी बात करें तो इतना बड़ा अंकुरण है, इसमें इतना, इसमें इतना, इसमें छोटा, इसमें बहुत बड़ा और इसमें ये। तो आपको तीन ऐसे कौन से मिल रहे हैं जिसमें लगभग समान है। मुझको तो एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला, ये तीन ऐसे दिख रहे हैं जिनका अंकुरण मुझे लगभग समान दिख रहा है कि इनकी को अगर मैं नापूंगी तो ये लगभग लगभग एक ही बराबर होंगे। तो मैं इन तीन बीजों का चयन कर लूंगी। तो इस तरीके से हमको उन बीजों का चयन करना है। तो तीन से एक ही आकार वाले हमने ले लिए, छांट लिए। अब इन तीन गिलास अथवा ऐसे ही पात्र लीजिए। अब क्या करना है, अब हमको तीन ग्लासेस लेनी, ग्लास ले लेनी है, या मान लीजिए प्लास्टिक के कप ले लीजिए या चीनी मिट्टी के कप ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए, कोई पात्र ले लीजिए जो एक जैसे हों, ठीक है। तो ये लीजिए, हमने तीन पात्र भी ले लिए एक जैसे, ठीक है। अब क्या करना है, आगे और देख लेते हैं। अब इसमें क्या करना है, और देखो इनको इन्होंने ए बी सी नाम दे दिया, तो मैं अभी दे देती हूँ ए बी एवं सी, ठीक है। निशान लगाइए। गिलास ए में थोड़ी सी मिट्टी लेकर इसमें थोड़ी सी गोबर की खाद मिलाइए। अब मैंने क्या किया, इसमें मिट्टी ली और इसमें गोबर की खाद मिला के मिट्टी भर दी। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ कि इसमें हमने क्या मिलाया, इसमें हमने मिट्टी प्लस खाद, ठीक है, ये मिलाया है मैंने इसमें। बी वाले में हमको क्या करना है, गिलास बी में समान मात्रा में मिट्टी लेकर उसमें थोड़ा सा यूरिया मिलाइए। यूरिया क्या होता है बेटा, यूरिया उर्वरक होता है। तो चलिए ठीक है, बी वाले में मैंने मिट्टी ले ली और मिट्टी के साथ मैंने क्या मिला दिया, मिट्टी के साथ मैंने मिला दिया मिट्टी प्लस यूरिया, और यूरिया का मतलब है उर्वरक, तो इसमें मैंने उर्वरक मिला लिया, ठीक है। थर्ड वाले में क्या बोल रहे हैं, सी में क्या करना है, गिलास सी में कुछ मिट्टी लीजिए बिना कुछ मिलाए। अब सी वाली में कुछ नहीं मिलाना है, बस मिट्टी को मिला देना है। लो भाई, सिर्फ मिट्टी थी तो लिख देती हूँ, क्या है इसमें, इसमें सिर्फ मिट्टी है, ठीक है। अब आगे देखें, अब इनमें पानी की समान मात्रा डालकर सुरक्षित स्थान पर रख दीजिए, प्रतिदिन पानी देते रहिए। अब इन्होंने क्या किया, वो जो तीन बीज हमने छांटे थे ना, चने के हो गए या फिर मूंग के, जिसके भी हैं, एक ही किसी के लेना, तो यहाँ पर मैंने लगा दिया किसका, वो मैं ग्रीन कलर से दिखाती हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने लगा दिया क्या, ये अंकुरित बीज, यहाँ पे भी लगा दिया अंकुरित बीज, और यहाँ पर भी लगा दिया अंकुरित बीज। अब मैं क्या करूंगी, इनको मुझे क्या देना है, इनको मैं दूंगी जल। तो मैंने इनको पानी डाल दिया थोड़ा थोड़ा, और फिर इसके बाद इनको एक स्थान पे कुछ दिनों के लिए छोड़ दिया। अब इन्होंने क्या बोला है, कितने दिन बाद देखना है हमें, सात से दस दिनों बाद उनकी वृद्धि को नोट कीजिए। अब सात से दस दिनों तक इनको छोड़ देना है और उसके बाद हमें इनकी वृद्धि को देखना है। तो देखो बेटा, अब क्या होगा, ये अब क्रियाकलाप है, ये करना आपको है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा समझा देती हूँ कि कुछ ऐसा सा अवलोकन आपके सामने देखने को मिलेगा। इसमें क्या होगा, हमने क्या क्या डाला था, इसमें हमने मिट्टी डाली थी, खाद डाली थी, अपना बीज लगाया था और पानी दे दिया था। क्योंकि इसमें इसमें मिट्टी के साथ क्या है, इसमें मिट्टी के साथ खाद है, तो ये पौधा जो है इसको कुछ पोषक तत्व मिल जाएंगे और ये आराम से उग जाएगा, ठीक है। अब इसकी हाइट आप लोग देख रहे हैं कितनी है, ओके। इसमें हमने मिलाया था मिट्टी प्लस यूरिया, तो मिट्टी प्लस यूरिया मिलाया। अगर इस पौधे को मान लीजिए मूंग के दाल के पौधे को यूरिया की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ये यूरिया जैसे ही इसको मिलता है ये बहुत अच्छी उपज देता है, तो ये वाला जो पौधा होगा, ये ये वाले की हाइट आपको कुछ और बड़ी दिखेगी और ये कुछ और ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, क्योंकि इसको बहुत अधिक पोषक तत्व तो मिल गए, है ना, अगर यूरिया की ज़रूरत थी तो। और इस वाले को तो हमने सिर्फ मिट्टी दी थी, इसमें तो हमने कुछ मिलाया नहीं था, ना तो खाद मिलाई ना उर्वरक मिलाया, कुछ नहीं मिलाया, बस मिट्टी डाली, पानी डाला, बीज डाल दिया। तो ये क्या होगा, ये बहुत धीरे धीरे बढ़ेगा, इसके बढ़ने की जो क्षमता होगी वो बहुत कम होगी, ठीक है। तो ये तो क्या हुआ, ये हमारी क्रियाकलाप हो गई। तो ऐसा कुछ आपको अवलोकन देखने को मिलेगा। चलिए इसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे।
तो इसके आगे अब हम देखते हैं, देखिए इसके आगे यहाँ पर चित्र में आपको दिखा रहे हैं कि ये पहले प्रयोग की तैयारी कर रही हैं, ठीक है। ये देखो इन्होंने क्या किया, इन्होंने वैसे ही तीन ग्लासें ली हैं, है ना, ये तीन ग्लास ली हैं, इनको एबीसी नाम दिया है, इनमें इन्होंने बीज, खाद, उर्वरक, मिट्टी सब लेके बैठी हैं और इन दोनों ने लगाया। फिर देखिए इनके ये जो पौधे हैं, ए वाले में क्या था, हमने देखा था ए वाले में क्या मिली थी, मिट्टी और खाद, है ना, हमने यही मिलाया था। दूसरे वाले में हमने मिलाया था मिट्टी और यूरिया, ठीक है, और तीसरे वाले में सिर्फ मिट्टी थी। तो देखो यहाँ पे इन्होंने एक अवलोकन पिक्चर में भी दिखाया है कि कैसा है। देखो मिट्टी और खाद वाले में पौधे तो लंबे दिख रहे हैं, लेकिन ये बहुत कम दिख रहे हैं। इनकी जो अगर मात्रा की बात करूं तो वो बहुत कम है, मुझे कुछ चार पांच ही ऐसे दिख रहे हैं। बी में मिट्टी और यूरिया है, तो देखो इसमें कितने घने निकल के आए हैं, इनकी हाइट भी अच्छी है और उपज कितनी अच्छी है कि कितने सारे पौधे बन गए। और मिट्टी वाला जो सिर्फ है वो तो बहुत कम भी है, और साथ में इनकी जो, इनका जो विकास है वो भी देखिए कितना कम हुआ है कि ग्लास के बाहर तक नहीं आ पाए हैं। इसकी फोटो आपको आपकी किताब में भी मिल जाएगी, उसमें आप और अच्छे से देखिएगा और आप इस क्रियाकलाप को घर पर भी आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखा आपने, तो इस तरीके से खाद और जो यूरिया होती है या फिर उर्वरक होते हैं वो हमारे पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। इस क्रियाकलाप के माध्यम से यही समझाना चाह रहे थे, ठीक है। आगे देखें, चलिए अब आ जाते हैं कि मिट्टी के पोषक तत्वों को बनाए रखने के उपाय। अब मिट्टी में जो पोषक तत्व हैं, अभी आपने देखा कि पोषक तत्व कितने ज्यादा जरूरी है, है ना, पौधों के लिए। तो इन पोषक तत्वों को बनाए रखने के लिए क्या उपाय करने चाहिए? तो उर्वरक के स्थान पर जैविक खाद का उपयोग किया जाए। देखो उर्वरक होते तो अच्छे हैं बेटा, लेकिन उर्वरक से होता क्या है कि मिट्टी की उर्वरता चली जाती है। ज़्यादा उपयोग करने से या बहुत टाइम तक उर्वरक का ही प्रयोग करने से क्या होता है, मिट्टी जो है वो अनुपजाऊ हो जाती है, उसमें उपज आना, अच्छी उपज आना बंद हो जाता है। तो उस उपज मतलब मिट्टी को अच्छा बनाए रखने के लिए, मिट्टी की उर्वरता को बनाए रखने के लिए हमको उर्वरक के स्थान पर खाद का ही प्रयोग करना चाहिए, ठीक है, जो जैविक खाद हम बनाते हैं। जैविक खाद के उपयोग से मिट्टी के गठन एवं जल अवशोषण क्षमता में वृद्धि होती है। अब जब जैविक खाद का प्रयोग किया जाता है तो उससे क्या होता है, उससे जो मिट्टी का गठन होता है वो सुधर जाता है, साथ में मिट्टी में जो जल अवशोषण की क्षमता होती है वो, वो भी क्या हो जाती है, वो भी बढ़ जाती है, ठीक है। इससे मिट्टी के सभी पोषक तत्वों की प्रतिपूर्ति होती है। और फिर उसके बाद जब ये जो जैविक खाद होती है, इससे क्या होता है, इससे जितने भी मिट्टी के पोषक तत्व होते हैं ये उसकी प्रतिपूर्ति कर देती है, ये इसको वापस भर देती है, ठीक है। दो फसलों के बीच में खेत को कुछ समय के लिए बिना कुछ उगाए छोड़ देना चाहिए।
ये वाला तरीका अपनाकर भी हम क्या कर सकते हैं, मिट्टी के पोषक तत्व को बनाए रख सकते हैं। कुछ टाइम के लिए खेत को क्या करना चाहिए, बिना कुछ उगाए छोड़ देना चाहिए, खाली छोड़ देना चाहिए, उसमें कुछ भी नहीं उगाना चाहिए। तो इससे क्या होता है, मिट्टी जो है वो अपने पोषक तत्वों को वापस से भर लेती है, है ना। तो इस तरीके से मिट्टी के पोषक तत्वों को बनाया रखा जा सकता है। आगे देखिए, इसका एक अन्य तरीका है फसल चक्रण। अगर अब हम दूसरे तरीके की बात करें, क्या अब मान लो किसान को अपना खेत जो है वो खाली छोड़ना भी नहीं है, उर्वरक भी देना है, खाद भी देनी है, तो खाद तो चलिए अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर मान लो उर्वरक भी दे रहा है और अगर वो चाहता है कि मेरा खेत जो है वो कुछ समय के लिए खाली ना पड़ा रहे, तो वो क्या कर सकता है, वो फसल चक्रण कर सकता है। अब फसल चक्रण क्या होता है, इसमें एक फसल के बाद खेत में दूसरे किस्म की फसल एकांतर क्रम में उगाई जाती है। अब इसमें होता क्या है कि जब एक फसल को लगाया गया है, अगर इस बार गेहूं की फसल को लगाया गया है तो उसको दूसरे साल हम क्या करेंगे, बदल देंगे, उसकी जगह पे किसी दाल की फसल को लगा देंगे। इससे मिट्टी में नाइट्रोजन पुनः पूरण होता रहता है। ठीक है, तो एक एकांतर क्रम का प्रयोग किया जाता है कि एक के बाद एक, अगर गेहूं है तो एक साल या दो साल ऐसा कुछ बना लीजिए, क्रम बना लीजिए और उसके बाद बदल बदल कर फसलों को लगाइए। ठीक है, एक साल गेहूं, एक साल दाल, एक साल गेहूं, एक साल दाल, एक क्रम दिख रहा है आपको। तो इस तरीके से एकांतर क्रम का प्रयोग करके फसल का चक्रण कराया जा सकता है और इससे लाभ क्या होता है, इससे जो मिट्टी में नाइट्रोजन होती है वो पुनः उसकी पूर्ति हो जाती है। ठीक है, गेहूं लगाया, मान लीजिए गेहूं ने नाइट्रोजन के सारे भाग को ले लिया, तो दाल जो होती है, दाल की फसलें क्या करती हैं, मिट्टी में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करती हैं, वो नाइट्रोजन की भरपाई कर देती हैं। तो इस साल अगर नाइट्रोजन खत्म हो गई, कम हो गई, तो इस साल उसकी भरपाई हो जाएगी, फिर गेहूं को अगले साल अच्छी नाइट्रोजन मिल जाएगी, फिर नाइट्रोजन की भरपाई हो जाएगी। तो इस तरीके से क्रम चलता है। देख रहे हैं कैसे क्रम बन रहा है, कैसे पोषक तत्वों की पूर्ति हो रही है। ठीक है, समझ आ रहा है? ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। <clears throat> राइजोबियम बैक्टीरिया वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। ये फलीदार लेग्यूमिनस पौधों की जड़ों की ग्रंथियों में पाए जाते हैं। अब अगर नाइट्रोजन के स्थिरीकरण की बात करें तो जो एक राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया होता है जो कि मिट्टी में उपस्थित होता है, ये बहुत ही मुख्य बैक्टीरिया है, मतलब कि इसकी बहुत मुख्य भूमिका है नाइट्रोजन को स्थिरीकरण के लिए। ये क्या करता है, वायुमंडल, क्योंकि जो नाइट्रोजन गैस होती है वो वायुमंडल में होती तो बहुत सारी है, लेकिन पौधे जो है उसको डायरेक्ट नहीं ले सकते, तो वो क्या करते हैं, जो राइजोबियम बैक्टीरिया होता है वो वायुमंडल की जो नाइट्रोजन होती है उसको जल में घुलनशील पदार्थों में मिला के फिर पौधों को प्रदान करवाता है, ठीक है, मिट्टी को देता है। तो इस तरह से ये क्या करता है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर देता है। और इसके साथ ही ये मिलता कहाँ है, ये फलीदार लेग्यूमिनस पौधों की जड़ों में पाया जाता है। मतलब कि जैसे दाल के पौधे हो गए या फलीदार जो पौधे होते हैं उनकी बात करें, मटर हो गया, ठीक है, सेम हो गई, इनकी जो जड़ें होती हैं ये वहां पर पाया जाता है, ठीक है। आगे देख लें, चलिए आगे अब देखिए यहाँ पे हमको दिखेगा उर्वरक एवं खाद में अंतर। अब हम बात कर लेते हैं कि उर्वरक और खाद में अंतर क्या है, क्या इनमें दोनों में मतलब उर्वरक क्यों अच्छे होते हैं या क्यों बुरे होते हैं, खाद क्यों अच्छी होती है या खाद में क्या कमी होती है, तो वो हम देख लेते हैं। उर्वरक एक मानव निर्मित लवण है। अब उर्वरक जो है वो क्या है, इंसान का बनाया हुआ एक तरह का सॉल्ट है, ठीक है। अगर खाद की बात करो तो खाद एक प्राकृतिक पदार्थ है जो गोबर एवं पौधों के अवशेष के विघटन से प्राप्त होता है। और जैसा कि मैं बता चुकी हूँ, खाद किससे बनती है, खाद प्राकृतिक या जैविक पदार्थों से बनती है, ठीक है। और जैविक पदार्थ में क्या आ जाता है, या तो पौधे आ जाते हैं या फिर जंतु आ जाते हैं, तो ये इनके अवशिष्ट से, इनके अवशेष से बनती है, ठीक है। अब उर्वरक देख लें तो उर्वरक का उत्पादन फैक्ट्रियों में होता है। अगर इनके उत्पादन की बात करें तो ये कहाँ बनता है, ये फैक्ट्रियों में बनता है। और खाद खेतों में बनाई जा सकती है, खाद को खेतों में भी आसानी से बनाया जा सकता है। उर्वरक से मिट्टी का ह्यूमस प्राप्त नहीं होती है। उर्वरक से जो मिट्टी होती है ना उसको ह्यूमस प्राप्त नहीं होता है। उर्वरक जो होते हैं मैंने बताया नहीं, डायरेक्ट क्या करते हैं, विशेष रूप से विशेष पोषक तत्व तो मिट्टी को प्रदान करते हैं, लेकिन ह्यूमस बनाने में ही सहायता नहीं करते हैं। वहीं अगर हम खाद की बात करें तो खाद से मिट्टी को प्रचुर मात्रा में, बहुत अधिक मात्रा में ह्यूमस प्राप्त होता है। उर्वरक में पादप पोषक जैसे कि नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम प्रचुरता में होता है। अब क्योंकि इनमें ये रासायनिक पदार्थ होता है, ये जो होता है रासायनिक रसायनों के प्रयोग से बनता है, तो इसमें इस तरह के जो पोषक तत्व होते हैं, नाइट्रोजन हो गए, फास्फोरस हो गए, पोटेशियम हो गए, ये चीज़ें बहुत प्रचुर मात्रा में होती हैं। और वहीं अगर हम खाद में बात करें तो इसमें पादप पोषक तुलनात्मक रूप से कम होते हैं। इसमें जो है अगर उर्वरक की तुलना की तुलना में बात करें तो उससे कम होते हैं। ऐसा नहीं कि होते ही नहीं है, खाद में भी बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, इसलिए खाद ज़्यादा उपयोगी होती है मिट्टी के लिए, पर हम उर्वरक की तुलना में बात करें तो उससे कम होते हैं, ठीक है। आगे देखें, ये तो इनके अंतर हो गए। आगे हम बात कर लेते हैं खाद के लाभ। तो खाद के लाभ कौन कौन से होते हैं? इससे मिट्टी की जल धारण क्षमता में वृद्धि होती है। तो मिट्टी के जो जल धारण करने की क्षमता भी हमने पहले भी देखा था कि मिट्टी जो है वो जल धारण कर पाती है किसकी वजह से, खाद की वजह से। तो उसकी क्षमता में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है, बढ़ जाती है। इससे मिट्टी भुरभुरी रहती है व सरंध्र रहती है, जिसके कारण क्या होता है, गैस विनिमय सरलता से होता है। अब मिट्टी कैसी रहती है, मिट्टी की जो प्रकृति रहती है वो बंधी हुई ना होगी, कैसी होती है, भुरभुरी होती है। भुरभुरी होती है तो वो सरंध्र होती है, उसमें जो वायु का आदान प्रदान है वो भी आसानी से हो जाता है और इसके कारण यही गैस विनिमय जो है वो क्या हो जाता है, सरलता से हो जाता है।
इससे मित्र जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि होती है। खाद जो होती है वो मित्र जीवाणु, मित्र जीवाणु क्या हो गए, यही राइजोबियम हो गया, केंचुए हो गए, और भी कुछ सूक्ष्म जीव जो किसानों के लिए लाभकारी होते हैं उनकी संख्या में वृद्धि होती है, क्योंकि खाद उनको मारता नहीं है, खाद किसी केमिकल से नहीं बना होता है तो वो उनको मारता नहीं है। जबकि अगर वहीं उर्वरक की बात करें तो उर्वरक रसायनों से बना होता है, जिससे कि क्या होता है, मित्र जीवाणु जो होते हैं वो मर जाते हैं और उनकी संख्या में कमी आ जाती है, ठीक है। इस जैविक खाद से मिट्टी का गठन सुधर जाता है। जैविक खाद से एक और क्या कार्य होता है, इससे जो मिट्टी का गठन होता है वो भी सुधर जाता है। तो ये सारे तो क्या हो गए, खाद के लाभ हो गए। चलिए आगे देखें, पौधे की वृद्धि एवं परिवर्धन। अब हम आ गए हैं अपनी फोर्थ नंबर की चौथी पद्धति पे। पहली पद्धति क्या थी, मिट्टी को तैयार करना। दूसरी पद्धति क्या थी, बुआई। तीसरी पद्धति क्या थी, खाद एवं उर्वरक देना। और अब हम बात कर रहे हैं अपनी चौथी पद्धति का, जिसका नाम है सिंचाई, ठीक है। खाद पानी मतलब खाना पीना मिल गया, खाद उर्वरक मिल गई, अब बात कर लें पानी की। जब पानी भी तो चाहिए पौधों को, तो पौधे की वृद्धि एवं परिवर्धन के लिए जल का विशेष महत्व है। जिस तरह से खाद एवं उर्वरक का विशेष महत्व है, इसी तरह से पौधों को अपनी वृद्धि करने के लिए, बढ़ने के लिए, विकास करने के लिए जल की भी बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। पौधे की जड़ द्वारा जल का अवशोषण होता है। अब पौधा जो है वो जल का अवशोषण करता किस जगह से, तो हम कभी भी देखना, हम पानी कहाँ देते हैं, हम जो हमारा पौधा होता है उसके निचले भाग पे, आधार वाले भाग पे पानी देते हैं। तो यहाँ से पानी जो है वो मिट्टी में जाता है और ये जो जड़ें होती हैं ना, ये अवशोषित कर लेती हैं और फिर उसके बाद किसे देती हैं, ये पूरे वृक्ष को या पूरे पौधे को पानी प्रदान करती हैं, ठीक है। पौधे में लगभग 90% जल होता है। अब अगर पौधे में जल की बात करें तो 90% भाग किसका होता है, जल का ही होता है। जल में घुले पोषक व खनिज का स्थानांतरण पौधे के प्रत्येक भाग में होता है। अब किसी भी खनिज की बात करें, किसी भी पोषक तत्व की बात करें, जब वो पौधे को देना होता है तो उसको पहले जल में अवशोषित किया जाता है, जल में मिलाया जाता है, उसे घुलनशील तरीके से बना दिया जाता है, ठीक है। और फिर उसे जल के साथ साथ सारे पोषक तत्वों को कहाँ दिया जाता है, पौधे के हर भाग को दिया जाता है। निश्चित अंतराल पर खेत में जल देना सिंचाई कहलाता है। अब सिंचाई की अगर मैं बात कर लूँ कि सिंचाई किसको कहते हैं, तो निश्चित अंतराल मतलब कि एक निश्चित बना लिया कि हम दो दो घंटे में पानी देंगे या तीन तीन घंटे में पानी देंगे, तो ये जो निश्चित अंतराल है इसमें जब किसी खेत में, किसी जगह में, पौधे में पानी दिया जाता है तो उसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, उसी प्रक्रिया को हम सिंचाई कहते हैं। सिंचाई के स्रोत की अगर बात कर लें कि सिंचाई के स्रोत क्या हैं, तो सिंचाई के स्रोत वही होंगे जो जल के स्रोत होंगे, ठीक है। तो कुएं, जलकूप, तालाब, झील, नदियां, बांध एवं नहर, ये सारे क्या हो गए, ये सब सिंचाई के स्रोत हो गए, ठीक है। यहाँ तक देख लिया, आगे बढ़े। चलिए, आगे अब हम बात कर लेते हैं सिंचाई के पारंपरिक तरीकों की, कि सिंचाई के कौन-कौन से पारंपरिक तरीके होते हैं। पारंपरिक तरीके आया मतलब कि कौन से तरीके जो पुराने समय से चले आ रहे हैं, ठीक है। तो जल स्रोतों से उपलब्ध जल को निकालकर खेतों तक पहुंचाने के विभिन्न तरीके हैं। अब वो जो अभी हमने थोड़ी देर पहले सिंचाई के स्रोत या फिर जल स्रोत देखे थे, वहां से पानी निकाल करके खेत तक देने की जो प्रक्रिया है वो कई तरह से की जाती है, बहुत सारे उसके तरीके होते हैं, ठीक है। इन विधियों में मवेशी व मजदूरों का प्रयोग होता है। ये विधियां सस्ती हैं परंतु कम दक्ष है। अब इसमें प्रयोग किस किस का होता है? अगर हम आधुनिक तरीके की बात करें तो उसमें मशीनों का प्रयोग होता है, लेकिन अगर हम पारंपरिक तरीकों का तरीकों की बात करें तो उसमें या तो मवेशी लगते हैं, मतलब कि जानवरों का प्रयोग होता है, और मजदूरों का भी प्रयोग किया जाता है। ये तरीके जो हैं ये बहुत सस्ते होते हैं, इनकी विधियाँ बहुत सस्ती होती हैं, इनमें खर्चा बहुत कम लगता है, लेकिन ये कम दक्ष होते हैं, ये कार्य बहुत धीरे करते हैं या बहुत अच्छे तरीके से नहीं करते, तो ये दक्ष कम होते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, अगर मैं इन पारंपरिक तरीकों की बात करूं कि कौन-कौन से होते हैं, तो पहला है मोट, मोट मतलब कि घिरनी। दूसरे की बात करें तो दूसरा है चेन पंप, तीसरा है ढेकली और चौथा है रहट, इसको उत्तोलक तंत्र भी कहते हैं। तो ये चार तरीके जो हैं ये कैसे तरीके हो गए, ये हमारे विभिन्न पारंपरिक तरीके हो गए, ठीक है। आगे देख लेते हैं, इन पारंपरिक तरीकों को देख लेते हैं कौन-कौन से हैं। देखिए यहाँ पे आपको मोट या, या फिर घिरनी दिखाई जा रही है कि मोट और घिरनी में पानी किस तरीके से खेतों में जाता है। यहाँ पे चेन पंप है कि चेन पंप में पानी किस तरीके से खेतों तक पहुंचता है। यहाँ पे आपको ढेकली दिखाया जा रहा है कि ढेकली के माध्यम से कैसे खेतों को पा-, पानी दिया जाता है। और यहाँ पर रहट है, तो रहट यानी कि उत्तोलक तंत्र दिखाया जा रहा है कि इसमें किस माध्यम से खेतों को पानी दिया जाता है। अब देखिए आपको यहाँ पे ये बैल दिख रहा है ना, तो ये मवेशी का प्रयोग कहाँ हुआ है, इस वाले तरीके में हुआ है। यहाँ पे देखिए आपको मजदूर दिख रहे हैं या फिर किसान हो सकता है, तो या तो किसान खुद कार्य करेगा या फिर किसी मजदूर को रख देगा। तो ये यहाँ पे आपको देखिए मजदूर और मवेशी दिख रहे हैं कि इनका प्रयोग किया जा रहा है, ठीक है। और एक बहुत बड़ी चीज़ इसमें देखिए पानी का जो है वो बहुत ज़्यादा नुकसान भी होता है। कितनी मात्रा में यहाँ से पानी फैला रहे हैं, कुछ पानी जो है जो वो पौधों में सिंचाई के रूप में जाएगा, लेकिन बाकी पानी जो है वो क्या होगा, वो बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। आगे देखें, जल को ऊपर खींचने के लिए पंप का उपयोग होता है जिसे डीजल या विद्युत की मदद से चलाया जाता है। अब यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कुएं से पानी ऊपर लाना है, ठीक है, यहाँ पे देखिए एक दो तीन, यहाँ पे नलकूप नहर कुछ भी हो सकता है, तो ये तीन चार जगह पे पानी पहले भरने की आवश्यकता होती है। तो इन जगह पे पानी पहले लाने के लिए या तो पंप का यूज़ करते हैं, मोटर जो होती है मोटर पंप, और इनको या तो डीजल से चलाया जाता है या फिर विद्युत के माध्यम से चलाया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से भी करते हैं कार्य। अब हम बात कर लेते हैं सिंचाई की आधुनिक विधियों की। ये तो कैसी विधियां हो गई, ये कैसे तरीके हो गए थे, ये पारंपरिक तरीके हो गए थे। अब मैं बात किसकी करूंगी, अब हम बात करेंगे आधुनिक विधियों की। अगर मैं पहले विधि की बात करूं तो वो है छिड़काव तंत्र। छिड़काव तंत्र मतलब कि इसको इंग्लिश में स्प्रिंकलर सिस्टम भी कहते हैं। और कहीं-कहीं कुछ जगह पे आपको ये फव्वारा प्रणाली भी लिखा मिल सकता है, ठीक है। ठीक है, तो तीन नाम हो सकते हैं इसके, छिड़काव तंत्र, स्प्रिंकलर सिस्टम या फिर फव्वारा प्रणाली। अब इसमें क्या होता है, इस विधि का उपयोग असमतल भूमि के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग ऐसी भूमि के लिए किया जाता है जो कि असमतल होती है, मतलब कि उबड़ खाबड़ होती है, ऊंची नीची होती है, पहाड़ों वाली जो होती है, जहां पर जल कम मात्रा में उपलब्ध होता है। और जिस जगह पे जल जो है वो बहुत कम मात्रा में उपलब्ध होता है वहां पे किसका प्रयोग किया जाता है, वहां पर छिड़काव तंत्र का प्रयोग किया जाता है। इसके द्वारा ऊर्ध्व पाइपों, नलों के ऊपर नोजल लगे होते हैं। अब इसमें क्या होता है, कैसे जो पाइप होते हैं उनके ऊपर पे नोजल लगा होता है, ठीक है। जब जल उन पाइपों में पहुंचता है तो वह घूमते हुए नोजल से बाहर निकलता है। अब क्या हुआ, मान लीजिए ऐसा कुछ तंत्र है और यहाँ पे ऐसा कुछ नोजल लगा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से, यहाँ पे भी पाइप है, अब यहाँ पे पाइप में से जब पानी छोड़ा गया, आगे भी इसी तरीके से लगे हुए हैं, और पानी जब इसके माध्यम से ऊपर आता है, ठीक है, और जब ये नोजल फिर चालू हो जाता है और क्या होने लगता है, खेत में पानी पहुंचने लगता है। तो जब जल उन पाइपों में पहुंचता है तो वो ये जो नोजल है ये घूमते हुए इसमें से पानी बाहर निकलता है, ये ऐसे ऐसे भी घूमता जाता है, ठीक है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। पौधों पर पानी का छिड़काव वर्षा की भांति होता है। अब क्या होता है, जब ये ऐसे घूमने लग जाता है इस तरीके से, तो ये क्या करता है, ये ऐसे बिल्कुल फव्वारे की तरह कहें या वर्षा की तरह, जैसे बारिश होती है ना, इस तरीके से इसमें से पानी निकलना शुरू होता है और ये पूरे खेत को पानी या अपने आसपास की जगह को पानी देना शुरू कर देता है। तो इस तरीके से इस, इस तंत्र में सिंचाई की जाती है। आगे बात करें, अब दूसरा हमारा क्या है, आधुनिक विधियों की जो दूसरी विधि है वो क्या है, ड्रिप तंत्र, ठीक है, या फिर ड्रिप सिस्टम। तो ड्रिप तंत्र में क्या होता है, इस विधि में जल बूंद बूंद करके सीधे पौधों की जड़ों में गिरता है, इसलिए इसे ड्रिप तंत्र कहते हैं। ड्रिप जो होता है बेटा, उसमें क्या होता है, चीज जो पानी होता है, कोई भी चीज होती है, वो एकदम बूंद बूंद करके गिरती रहती है। तो इसको पूरे खेत में इस तंत्र को ऐसे बिछा दिया जाता है, लगा दिया जाता है, और इसमें जो पानी है वो सीधे जो पौधे होते हैं, मान लीजिए कि यहाँ यहाँ ऐसे पौधे लगे हुए हैं, तो ये जो है ये इस तरीके से लगी होती है कि वो बिल्कुल पौधे की जड़ों के पास में ऐसे बूंद बूंद करके इसको पानी देती रहती है, मतलब लगभग थोड़े थोड़े अंतराल में, तो पानी की जो है वो बिल्कुल भी कमी नहीं होती है, ठीक है। इस विधि में जल बिल्कुल व्यर्थ नहीं होता है, अतः यह जल की कमी वाले क्षेत्र के लिए एक वरदान है। अब इस विधि की अगर बात करें तो देखिए, वो जो नोजल वाला था उसमें तो फिर भी पानी छिड़काव हो रहा है, उसका बारिश की तरह पानी जा रहा है, लेकिन अगर हम ड्रिप तंत्र की बात करें तो इसमें बिल्कुल बूंद बूंद करके पानी आ रहा है, वो भी उस जगह पे पानी गिर रहा है जिस जगह पे हमारा पौधा है या हमारे पौधे की जड़ है, तो इसमें तो पानी की बर्बादी नाम मात्र भी नहीं होती है। तो ये जो ड्रिप तंत्र है ये ऐसे जगह के लिए बिल्कुल वरदान है जिस जगह पे पानी की क्या होती है, पानी की बहुत कमी होती है, ठीक है। तो यहाँ तक देख लिया।
आगे चलें, चलिए। अब हम बात करेंगे, हमने सिंचाई भी कर लिया, अब हमारी दूसरी पद्धति आ जाती है उसके बाद खरपतवार से सुरक्षा, प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड्स, ठीक है। अब इसमें हम बात कर लेते हैं कि खरपतवार से सुरक्षा क्या करना है। तो खेत में कई अवांछित पौधे प्राकृतिक रूप से फसल के साथ उग जाते हैं। अब खेत में क्या होता है कि हम अपनी फसल तो लगाते हैं, हमारी फसल तो उगती है, लेकिन उसके साथ साथ कुछ ऐसे पौधे भी उग जाते हैं जो कैसे होते हैं, जो अवांछित होते हैं, जो अवांछनीय होते हैं, जिनकी हमें ज़रूरत नहीं होती, तो वो प्राकृतिक रूप से उग जाते हैं। हम उसे, किसान उसे लगाने नहीं जाता, वो अपने आप ही वहाँ पर उग जाते हैं। इन अवांछित पौधों को खरपतवार कहते हैं और यही अवांछित पौधे क्या कहलाते हैं, यही अवांछित पौधे खरपतवार कहलाते हैं। खरपतवार हटाने को निराई कहते हैं। अब जो खरपतवार को हटाने की प्रक्रिया होती है उसको क्या कहते हैं, उसको हम निराई कहते हैं। खरपतवार फसल की वृद्धि पर प्रभाव डालते हैं। ये फसल के साथ जल, पोषक जगह और प्रकाश के लिए स्पर्धा करते हैं। अब खरपतवार हानिकारक क्यों होते हैं? ये भी तो एक तरह के पौधे ही हैं, तो इनको उगने क्यों नहीं दिया जाता, क्यों इनको हटा दिया जाता है? इनको इसलिए हटा दिया जाता है, ये हमारी फसलों के लिए इसलिए हानिकारक होते हैं क्योंकि ये जो हमारी मुख्य फसल है उसकी वृद्धि पर क्या करते हैं, उसकी वृद्धि पर प्रभाव डालना शुरू कर देते हैं। ये हमारी फसल के साथ, ये किसान की फसल के साथ जल के लिए, पोषक तत्वों के लिए, जगह के लिए, सूर्य के प्रकाश के लिए, इन सब के लिए क्या करने लगते हैं, स्पर्धा करने लगते हैं कि मुझको ज़्यादा चाहिए, मुझको ज़्यादा चाहिए, मुझे ज़्यादा बढ़ना है। तो ये पोषक तत्व भी लेने लग जाते हैं हमारी फसल के, जल भी लेने लग जाते हैं, तो ये उसमें स्पर्धा करने लगते हैं और ये अपना विकास अच्छा करने लगते हैं, जो कि हमारे लिए ज़रूरी नहीं है। हमने अगर गेहूँ की फसल लगाई है तो हमें गेहूँ की फसल चाहिए ना, हमको ये अवांछनीय पौधा थोड़ी ना चाहिए जो हमने नहीं लगाया, जिसका कोई उपयोग ही नहीं है, जो ना तो हमको अन्न देगा, कुछ देगा ही नहीं, तो हम इस पौधे को क्यों पालें, है ना। तो ये जो है ये इस तरह के कार्य करते हैं, इसलिए ये क्या होते हैं, हानिकारक होते हैं। खेत जोतते समय कुछ खरपतवार उखड़ जाते हैं और सूखकर मिट्टी में मिल जाते हैं। अब कभी-कभी तो क्या होता है, कुछ टाइम के लिए खेत ऐसे खाली पड़ा रहता है, तो उसमें अवांछनीय रूप से अपने आप प्राकृतिक तरीके से कुछ पौधे जो हैं वो उग जाते हैं। तो जब हम मतलब किसान जो होता है, जब वो खेती करने जाता है, मतलब फसल लगाने जाता है, तो सबसे पहला कार्य वो क्या करता है, वो मिट्टी को तैयार करता है। और मिट्टी को तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, मिट्टी को तैयार करने की प्रक्रिया ही जुताई कहलाती है। और जब वो जुताई करता है तो उस टाइम पर क्या होता है, उस टाइम पर ही कुछ खरपतवार जो होते हैं, वो जो जितने खरपतवार लगे रहते हैं वो सब उखड़ जाते हैं, क्योंकि मिट्टी को वो हल के माध्यम से या कल्टीवेटर के माध्यम से जब उसको जोतता है तो वो जो है वो सारे निकल जाते हैं, उखड़ जाते हैं ज़मीन से और सूख के मिट्टी में ही वापस मिल जाते हैं। ठीक है, आगे देखिए, किसान खुरपी या हैरो की सहायता से समय समय पर इन्हें निकाल देते हैं। अब क्या करते हैं किसान, किसान देखते रहते हैं अपनी फसलों में, और जब फसलों के बीच में उनको कुछ इस तरह के पौधे दिखाई देते हैं तो वो खुरपी जो कि एक औजार होता है या फिर हैरो, इनकी सहायता से क्या करता है कि उनको ज़मीन से उखाड़ करके फेंक देते हैं। ठीक है, खरपतवार को नियंत्रित करने के लिए खरपतवार नाशी का प्रयोग किया जाता है, जैसे टू फोर डी। अब कभी-कभी क्या होता है कि ये बहुत सारे हो जाते हैं, इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि खुरपी से निकालने में बहुत ज़्यादा समय व्यर्थ हो जाएगा। तो क्या करता है किसान कि श्रम बचाने के लिए, समय बचाने के लिए वो क्या कर लेता है, वो खरपतवार नाशी लाता है और खरपतवारों पे डाल देता है। जैसे कि यहाँ पे एक खरपतवार नाशी का उदाहरण दिया हुआ है जो कि है टू फोर डी। तो खरपतवार नाशी को खरपतवारों पर डाल देता है और इससे भी उसको छुटकारा मिल जाता है खरपतवारों से। खरपतवार नाशी को जल में मिलाकर स्प्रेयर की सहायता से खेत में छिड़काव किया जाता है, पर इसका विपरीत प्रभाव किसान के स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। अब खरपतवार नाशी का प्रयोग कैसे किया जाता है, इसको जल में मिला लिया जाता है, फिर उसके बाद जो स्प्रेयर होता है उसमें डाल दिया जाता है और फिर पूरे खेत में फसलों पर स्प्रे कर दिया जाता है। जब ये स्प्रे कर दिया जाता है, जब ये खरपतवार नाशियों पर पड़ता है तो खरपतवार नाशी क्या होते हैं, खत्म हो जाते हैं, उनकी वृद्धि विकास बंद हो जाता है, वो मर जाते हैं वहीं पे। लेकिन ये मतलब किसान के लिए अच्छा तो है कि इससे खरपतवार नाशी तो क्या हुए, कम हो गए, खत्म हो गए, लेकिन अगर किसान इसका डेली डेली प्रयोग करेगा, रोज रोज इसके क्या होगा, इसके कांटेक्ट में आएगा, तो क्या होगा, वो किसानों के लिए हानिकारक होगा। ठीक है, खरपतवार नाशी किसी भी तरीके से हवा के माध्यम से या उसके मुंह में चले जाएं, नाक से सांस के द्वारा चले जाएं, तो उसके शरीर के लिए क्या हो जाएगा, हानिकारक हो जाएगा। क्यों? क्योंकि खरपतवार नाशी में क्या मिले होते हैं, रसायन मिले होते हैं, और वो हमारे शरीर के लिए कैसे होते हैं, वो हमारे शरीर के लिए हानिकारक होते हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ आया। अब बात कर लेते हैं एक और पद्धति की। <coughs> खरपतवार से सुरक्षा कर ली, अब जब खरपतवार से सुरक्षा कर ली तो अब तो फसल अच्छे से उगने लग जाएगी, और जब फसल उगने लग जाएगी और जब वो तैयार हो जाएगी तो उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम फसल की कर देंगे कटाई। तो अब हम किस पे बात करने वाले हैं, अब हम बात करने वाले हैं कटाई पे। कटाई जिसको हार्वेस्टिंग भी कहते हैं। ठीक है, तो कटाई क्या होता है, ये एक महत्वपूर्ण कार्य है। फसल पक जाने के बाद, फसल ये मिटा देती हूँ मैं, फसल पक जाने के बाद उसे काटना कटाई कहलाता है। तो ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य होता है। और जब फसल पक जाती है तो जब उसको काटा जाता है तो उसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, उसी प्रक्रिया को हम कटाई कहते हैं। कटाई का कार्य दरांती या हार्वेस्टर की मदद से किया जाता है। अब इसमें कौन सा औजार प्रयोग में आता है तो उसकी बात कर ले तो इसमें दरांती प्रयोग में आता है, दूसरा हार्वेस्टर प्रयोग में आता है। ठीक है, हार्वेस्टिंग की प्रक्रिया है तो हार्वेस्टर से ही होगी। काटी गई फसल से बीज को भूसे से अलग करने की प्रक्रिया को थ्रेशिंग कहते हैं। अब जब फसल कट गई तो फसल क्या है, छिलके के साथ कटी है ना, उसका जो उसके ऊपर जो कवर लगा हुआ है, भूसी लगी हुई है, वो सब तो उसके साथ ही आएगा। तो उसको निकालने की भी प्रक्रिया होती है, बीजों को भी तो निकालना पड़ेगा ना। हम डायरेक्ट ऐसे गेहूं की जो फसल होती है डायरेक्ट उसका प्रयोग थोड़ी ना कर सकते हैं, उसमें से दाने दाने अलग कर लेंगे, कचरा कचरा अलग कर देंगे। तो यही जो कार्य होता है कि जो फसल में से दाने अलग करना और उसका जो कचरा है उसको अलग करने की जो प्रक्रिया होती है उसको क्या कहते हैं, उसको हम थ्रेशिंग कहते हैं।
ये कार्य कंबाइंड मशीन द्वारा किया जाता है। ये हार्वेस्टर और थ्रेशर का संयुक्त रूप है। अब अगर हम बात करें कि थ्रेशिंग की किससे जाती है, तो थ्रेशिंग करने के लिए एक मशीन का प्रयोग किया जाता है जिसको क्या कहते हैं, जिसको कंबाइन कहते हैं। और कंबाइन होती कैसी मशीन है, इसमें दो मशीनें जुड़ी होती है, इसमें हार्वेस्टर भी जुड़ा रहता है और इसमें थ्रेशर भी जुड़ा रहता है। तो हार्वेस्टर प्लस थ्रेशर, ठीक है, ये दोनों मशीनें जुड़ी रहती हैं और जिसमें ये दोनों मशीनें जुड़ी रहती हैं, कंबाइन रहती हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम कंबाइन कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कुछ फोटो आपको दिख रहे हैं, ये है दराती, ठीक है। तो दराती का प्रयोग क्या करता है किसान, कभी-कभी इसे कटाई के लिए करता है। दूसरा यहाँ पे कंबाइन का चित्र है, तो कम ये जो है ये हार्वेस्टर और थ्रेशर का दोनों का मिक्स कंबाइन जो है वो मशीन है। अब इसमें क्या होता है, इसमें फसल कटती भी जाती है, साथ के साथ उसके दाने अलग हो जाते हैं और कचरा भी अलग हो जाता है। तो इस तरीके से इन दोनों मशीनों, इन दोनों उपकरण का या इन दोनों औजारों का प्रयोग किया जाता है किस चीज़ के लिए, कटाई और थ्रेशिंग के लिए, ठीक है। आगे देख लें, अब कटाई के लिए क्या है। अब देखो थ्रेशिंग से तो क्या किया उसने, हमने बीज अलग कर लिए, लेकिन कुछ किसान अनाज के दानों को फटक कर अलग करते हैं। अब कुछ किसान जो हैं जिनके पास वो मशीन नहीं है, कंबाइन है ही नहीं, तो फिर वो कैसे करेंगे? क्योंकि अगर मान लीजिए कि कुछ लोगों के पास कंबाइन है, कुछ लोगों के पास नहीं है, तो ऐसा तो नहीं होगा ना कि फिर वो बीज को अलग कर ही नहीं पाएंगे। तो कुछ किसान जो हैं वो बीज को किस तरीके से करते हैं अलग, वो फटक कर करते हैं। और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, इस प्रक्रिया को विनोइंग कहते हैं, ठीक है। तो अगर विनोइंग लिखा है मतलब कि फटक कर अलग करने वाली प्रक्रिया की बात हो रही है। अगर विनोइंग की बात करूँ तो देखिए यहाँ पर आपको एक मशीन दिख रही है, इसमें ऊपर से बीज डाले जाते हैं और ऐसे हवा टाइप का चलता है, फटक जाते हैं और बीज बीज भारी बीज यहाँ आ जाते हैं और हल्के हल्के जो कचरा होता है वो क्या होता है, उड़ के बाहर चला जाता है, ठीक है। तो ये विनोइंग वाली मशीन है और इस तरीके से भी कटाई के बाद थ्रेशिंग की प्रक्रिया की जा सकती है, ठीक है। यहाँ तक समझ आया? नेक्स्ट चलें आगे, आगे बात कर लेते हैं भंडारण की। तो भंडारण में अब हम क्या देखने वाले हैं, तो देखिए भंडारण जो है, तो भंडारण जो है इसमें क्या होता है कि देखिए हमने क्या किया, हमने कटाई भी कर ली, हमने अपनी सारी फसल पद्धतियां कर ली। अब यह जो है ये हमारी अंतिम फसल पद्धति है। अगर हम भंडारण की बात करें तो ये अब सबसे कौन सी है, लास्ट वाली है, मतलब कि सबसे अंतिम है। इसमें क्या करना है, स्टोरेज करना है, भंडारण करना है। कटाई तो कर ली हमने, अपनी फसल को का-, काट के बीज अलग करके सब कुछ कर लिया, अब क्या उसको ऐसे खुला छोड़ देंगे? नहीं, उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम उसका भंडारण करेंगे। तो फसल का सही भंडारण ना होने पर नमी, कीट, चूहों एवं सूक्ष्म दी-, जीवों द्वारा ये क्या हो सकती है, ये नष्ट हो सकती है। अगर हम इसका सही तरी-, तरीके से भंडारण नहीं करेंगे, इसको अच्छे से नहीं रखेंगे, तो जो नमी होती है, नमी क्या, बाहर जो कभी-कभी बारिश हो जाती है, है ना, और जब बारिश हो जाती है तो क्या हो जाती है, सब जगह वातावरण में नमी आ जाती है। तो ये नमी जो होती है ये भी उस फसल को प्रभावित कर सकती है। इसके साथ ही जो कीट होते हैं वो खा सकते हैं फसल को, चूहे खा सकते हैं, कुछ सूक्ष्म जीव होते हैं वो भी क्या कर सकते हैं, फसल को खराब कर सकते हैं, ठीक है। भंडारण से पहले बीजों को सुखाना आवश्यक है जिससे उसकी नमी निकल जाए व फसल खराब ना हो। अब क्या होता है कि जब भंडारण किया जाता है तो उससे पहले फसलों को बहुत अच्छे से, बीजों को बहुत अच्छे से सुखा लिया जाता है। सुखा लेने से क्या होता है कि जो उसके अंदर अगर थोड़ी बहुत भी नमी बची रहती है तो वो भी क्या होती है, खत्म हो जाती है, जिससे अगर हम उसको भंडार करके सालों साल तक रखेंगे तो वो खराब नहीं होगी, ठीक है। आगे देखिए, भंडारण में जूट के बोरों, धातु के बड़े पात्र का प्रयोग किया जाता है। भंडारण करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, या घर के छोटे छोटे डब्बों में भंडारण करेंगे तो नहीं, भंडारण के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, जूट के बोरों का प्रयोग किया जाता है, या फिर जो धातु के बड़े बड़े पात्र होते हैं, बिन्स होते हैं, उनका प्रयोग किया जाता है। देखिए यहाँ पे आपको एक भंडार गृह दिख रहा है और इसमें देखिए जूट के बोरे प्रयोग किए गए हैं। इस जूट के बोरे में इन्होंने सारा अनाज रखा और फिर उसको इस भंडार गृह में यहाँ पर अच्छे से सुरक्षित स्थान पर रख दिया है, जहाँ पर ना इसे नमी मिलेगी, ना ही कीट होंगे, ना चूहे होंगे, ना सूक्ष्म जीव लगेंगे, और अब ये सालों साल तक रखा रह, रहेगा यहाँ पे सुरक्षित, है ना। ये ये देख लिया, इसके आगे वाला देखिए। इसके आगे ये है कि जब बड़े पैमाने पर बीजों के पात्र भंडारण के लिए रखने होते हैं तो हम किसका प्रयोग करते हैं, तब हम साइलो का प्रयोग करते हैं और भंडार गृह का उपयोग किया जाता है। क्या होता है कि जब बहुत ज़्यादा फसल होती है, मान लीजिए किसी किसान के पास बहुत सारे खेत थे और उसने बहुत सारी फसलें बनाई, उसकी जो उपज है वो बहुत अच्छी हुई, बहुत सारे उसके पास दाने हो गए, तो अब वो किसका प्रयोग करेगा, बोरों में, कितने बोरों में रखेगा? तो वो क्या करता है, जो अभी पीछे मैंने भंडार गृह दिखाया था, या तो उसके पास भंडार गृह होगा बहुत बड़ा सा तो वहां रखेगा, या फिर वो ऐसे साइलो का प्रयोग करता है और इन साइलो में क्या करता है, अनाजों को भर भर के रख देता है, ठीक है। तो इस तरीके से बड़े पैमाने पर फसलों का भंडारण होता है। अब घरों में कैसे किया जाता है, घरों में क्या करते हैं कि जब फस, जो भी अनाज है उसको बचाने के लिए क्या करते हैं, नीम की सूखी पत्ती अनाज के भंडारण में उपयोग की जाती है। तो नीम की सूखी पत्ती जो होती है, धूप में सुखाने के बाद जब नमी चली जाती है तो उसमें कोई कीट ना लगे, कोई सूक्ष्म जीवी ना लगे, तो उसके लिए क्या करते हैं, उसमें नीम की पत्तियां रख दी जाती हैं। तो नीम की पत्तियां उसको क्या करती हैं, उसे सूक्ष्म जीवी से, कीटों से, कई कीड़े मकोड़ों से अनाज को सुरक्षित रखती हैं। तो घरों में इस तरीके से अनाज का भंडारण किया जाता है। तो ये क्या हो गया, हमारा भंडारण वाली पद्धति भी हो गई है। अब इसके आगे हम क्या देखेंगे, इसके आगे अब हम देखते हैं कि जंतुओं से भोजन, फूड फ्रॉम एनिमल्स, हमको जंतुओं से कौन-कौन से भोजन मिलते हैं। ये तो हमने पौधों से मिलने वाले भोजन की बात कर ली कि पौधों से हमको कौन-कौन से अनाज मिलते हैं, कैसी-कैसी फसलें होती हैं, उनको, उनकी, उनको मतलब उनकी प्रक्रिया क्या होती है, उनके बोने से लेकर के बनने तक की क्या प्रक्रिया होती है। तो हमने ये सब तो देख लिया कि हम तक पहुंचता कैसे, एक अनाज उगने से लेकर के खेत से लेकर हमारे घर तक कैसे आता है, हम उसे कैसे खाते हैं।
वो तो एक अलग भोजन हो गया। यहाँ पर अब हम बात कर रहे हैं जंतुओं से भोजन की। कभी-कभी फसलों के साथ साथ कुछ लोग जो हैं वो क्या है, जंतुओं से प्राप्त भोजन भी करते हैं। तो जंतुओं से प्राप्त भोजन हमें कैसे मिलता है, तो यहाँ पे हमको क्रियाकलाप तीसरी दी हुई है, 1.3 हमारे पाठ की तीसरी क्रियाकलाप दी हुई है। देखिए यहाँ पे क्या कहा है इन्होंने, अपनी अभ्यास पुस्तिका में निम्न तालिका बनाकर उसे पूरा कीजिए। एक यहाँ पे आपको तालिका दी हुई है, तो इन्होंने बोला है कि इसको क्या करो, पूरा भर दो आप, ठीक है, थोड़ा सोचो, दिमाग लगाओ और इसको भर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए आपको खाद्य पदार्थ दिया हुआ है, यहाँ पे आपको खाद्य पदार्थ बताना है, यहाँ पे क्या बताना है, स्रोत बताना है। लेकिन इसमें शर्त क्या है कि इसमें आपको जंतुओं से प्राप्त भोजन की ही बात करनी है, ऐसा नहीं कि किसी पौधे से प्राप्त भोजन की बात करना है। तो यहाँ पे आप ऐसा खाद्य पदार्थ लिखेंगे जो आपको जंतुओं से प्राप्त होता है और उसका स्रोत क्या क्या है, वो कहाँ किस जानवर से मिलता है, हमें वो लिखना है। तो देखिए पहला इन्होंने भर के दिया हुआ है कि दूध, तो दूध खाद्य पदार्थ जो है इसको हम खाते पीते ही हैं ना, तो एक खाद्य पदार्थ है। तो दूध का स्रोत अगर हम बात करें तो क्या है, गाय से भी दूध मिलता है, भैंस से भी मिलता है, बकरी से भी मिलता है, ऊँटनी से भी मिलता है, है ना। अब दूसरा खाद्य पदार्थ की बात करें तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, <clears throat> शहद। शहद प्राप्त करते हैं हम। शहद हम किससे प्राप्त करते हैं, तो शहद हम प्राप्त करते हैं मधुमक्खी से। और कौन सा हो सकता है खाद्य पदार्थ, मांस। तो मांस किससे प्राप्त होता है, मुर्गी और बकरी। और क्या हो सकता है, अंडे। अंडे भी तो जंतुओं से ही प्राप्त होते हैं, तो इसमें भी क्या आ जाएगा, मुर्गी। ठीक है, तो इस तरह से आप भर सकते हैं। अगर आपके दिमाग में कोई और खाद्य पदार्थ भी आ रहा है तो वो आप लिख सकते हैं, ठीक। और उसके जो स्रोत हैं वो हमें किससे मिलता है, तो हम इस तालिका में उसे भरेंगे, ठीक है। ये तो हमारी छोटी सी क्रियाकलाप थी। आगे देखते हैं। <clears throat> इस सारणी की पूर्ति करने के पश्चात आपने देखा होगा कि पौधों की तरह ही जंतु भी हमें विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थ प्रदान करते हैं। अब हमको इसमें क्या पता चला, हमको इसमें ये पता पता चला कि जैसे पौधों से हमको कुछ खाद्य पदार्थ मिलते हैं, उसी तरह से हमें जंतुओं से भी खाद्य पदार्थ मिलते हैं, ठीक है। समुद्र के तटीय क्षेत्रों में रहने वाले लोग मछली का मुख्य आहार के रूप में उपयोग करते हैं। पिछली कक्षाओं में पौधों से प्राप्त होने वाले खाद्य पदार्थों के विषय में आप पढ़ चुके हैं। तो अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे अगर बात करें कि समुद्र के तटीय इलाकों में जो लोग रहते हैं तो वो लोग क्या करते हैं, वो मछली पकड़ते हैं, क्योंकि उनको वो आसानी से मिल जाती है। तो उनके यहाँ का जो खाद्य पदार्थ, मतलब उनके यहाँ का मुख्य भोजन क्या बन जाता है, उनके यहाँ का मुख्य भोजन मछली बन जाती है। तो इस तरीके से जिनको ज, जिस जंतु की प्राप्ति जिस जगह पे ज़्यादा होती है उसको वो अपना मुख्य भोजन बना लेते हैं। और पिछली कक्षाओं में अगर हम बात करें तो आप सब ये सब सेवन क्लास में पढ़कर आ चुके हैं, ठीक है। अब इसके आगे देखें, हमें कई जंतुओं से भोजन प्राप्त होता है, जैसे दूध, मांस, अंडा इत्यादि। अब अगर हम बात करें कि जंतुओं से हमें क्या एक ही प्रकार का भोजन प्राप्त होता है, तो नहीं, जंतुओं से हमें कई प्रकार के भोजन प्राप्त होते हैं। और अगर उसमें हम बात करें तो उदाहरण के तौर पे क्या है, दूध है, मांस है, अंडा है, ये सब हमें किससे प्राप्त होते हैं, ये सब हमें जंतुओं से ही प्राप्त होते हैं। फसल उत्पादन के जैसे विभिन्न चरण हैं, बीजों का चयन, बुआई आदि। इसी प्रकार घरों में अथवा फार्म पर पालने वाले पालतू पशुओं को उचित भोजन, आवास एवं देखभाल की आवश्यकता होती है। जब यह बड़े पैमाने पर होता है तब पशुपालन कहलाता है। तो जिस तरीके से आपने अभी देखा कि जब फसल उत्पादन किया गया तो फसलों को भी बहुत सारी देखभाल की आवश्यकता होती है, उनके भी कई सारे चरण होते हैं कि पहले अपन ने बीजों का चयन किया, फिर बुआई की, फिर उसके बाद उसके बाद भी मतलब क्या किया, खाद उर्वरक दिया, फिर सिंचाई की, फिर उसके बाद खरपतवार से सुरक्षा की, फिर हमने क्या किया, कटाई की। तो ये सारे चरण हैं, है ना। तब जाके हमको क्या मिला, पौधों से भोजन प्राप्त हुआ। तो जब जंतुओं से भोजन प्राप्त होता है तो उसका भी क्या होता है, उसको भी एक चरण, उसके भी कई सारे चरण होते हैं। उसको भी ऐसा नहीं कि बस कोई जंतु लाए उससे भोजन मिला और कर लिया, ऐसा नहीं होता है। तो उसको क्या करते हैं कि घरों में या फिर बड़े बड़े फार्म में जंतुओं को रखा जाता है, पालतू पशुओं को रखा जाता है, उनको उचित भोजन दिया जाता है, उनको समय समय पर क्या खाना दिया जाता है कि उनको खाने की कमी ना हो, उनको अच्छा आवास दिया जाता है, उनको रहने की अच्छी जगह दी जाती है, उनकी देखभाल की बहुत अच्छे से की जाती है। और जब ये सब बहुत बड़े पैमाने पर होता है, ऐसा नहीं कि बस दो जानवर लिया है या तीन जानवर लिया है और उनको रख के इस तरह का काम करें, नहीं, जब बहुत बड़े पैमाने पर जब जंतुओं की संख्या बहुत अधिक होती है और इस तरह से जब ये कार्य होता है तो इस कार्य को हम क्या कहते हैं, इसी को हम पशुपालन कहते हैं, ठीक है। मछली में कॉड लीवर से तेल मिलता है। यहाँ पे एक नोट है, एक जानकारी है कि मछली जो होती है उसमें हमें क्या मिलता है, कॉड लीवर तेल मिलता है, जिसमें विटामिन डी की मात्रा बहुत अधिक पाई जाती है। तो मछली जो होती है उसके अंदर क्या होता है, कॉड लीवर तेल होता है, और जिसमें किसकी मात्रा बहुत अधिक होती है, जिसमें विटामिन डी की मात्रा बहुत अधिक होती है। तो ये क्या हो गया, जंतुओं से भोजन हो गया, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर जो है हमारे पार्ट एक का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हो गया है। हमने पार्ट को बहुत अच्छे से समझ लिया था, फिर हमने पार्ट का एनसीईआरटी सॉल्यूशन भी देख लिया था, उसके बाद हमने उसके जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, वो सब देख लिया। और आज हमने फटाफट से अपने पूरे पार्ट का एक बार रिविजन भी कर लिया। तो हमारा रिविजन जो है यहाँ पर पूरे पार्ट का हो जाता है। यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि आपको थोड़ा सा भी इस पार्ट में ऐसा कुछ बचा होगा जो ना समझ में आया हो या जिस चीज़ में आपको डाउट हो। लेकिन अगर आपको कोई भी डाउट हो, छोटा सा भी डाउट हो, तो कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए, ठीक है। तो और इसी तरह की बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए, बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल से, वेबसाइट से और ऐप से। मैग्नेट ब्रेन्स है इंडिया का number one hundred percent free online education platform. यहाँ पर आपको बहुत सारे टॉप कोर्सेज मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन पे लिखे हुए हैं, ये सभी आपको बिल्कुल फ्री में मिलते हैं। इसके लिए आपको कोई भी कॉस्ट नहीं पे करनी पड़ती। ये सभी कोर्सेज आपको इंग्लिश और हिंदी मीडियम में मिलते हैं, वो भी हाई क्वालिटी कंटेंट के साथ। इसके साथ ही अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी। तो बच्चों, अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।